अला ॾाही मथियाँ ॾाहियूं ॾुख ॾिसनि। ये शेर है जो शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई का है और बहुत ही मशहूर शेर है। इसका मतलब ये है कि अला मैं समझदार ना बनूँ, मैं ॾाही ॾाही मतलब समझदार, सियाणी, पढ़ी लिखी, जो दुनिया को जान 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 सके, क्योंकि जो समझदार लोग हैं वो ज़्यादा दुखी होते हैं, वो ज़्यादा दुख देखते हैं। ये मेरे ख़्याल में कि हर उस इंसान पर ये शेर जो है वो लागू होता है जो किसी इनकलाब का ख़्वाब देखता है, दुनिया को बदलने का ख़्वाब देखता है। आज हम जिस किताब की बात करने जा रहे हैं वो सिंधियानी तहरीक के बारे में है। सिंधियानी तहरीक एक तहरीक थी, एक जदोजहद का नाम है, एक तंजीम का नाम है। जो भी लोग Pakistan में पाकिस्तानी सियासत को जानते हैं और पाकिस्तानी सियासत में औरतों की शमूलियत को समझते हैं, वो सिंधियानी तहरीक के नाम से ज़रूर वाकिफ़ होंगे। उसका एम आर डी की तहरीक में क्या हिस्सा रहा, सिंध की समाजी तरक्की को आगे बढ़ाने में क्या हिस्सा रहा, ये कहीं इतना ज़्यादा डॉक्यूमेंट नहीं है। वो काम बहुत किया सिंधियानी तहरीक ने उन्नीस सौ बयासी से लेके फॉर्मली वो उन्नीस सौ बयासी में जो है वो उसका वजूद आया, लेकिन इनफॉर्मली जो है वो सत्तर की दहाई से जो है वो काम कर रही थी। जब वन यूनिट का ज़माना था तब से सिंधियानी तहरीक की जो ख़वातीन हैं वो सियासी मैदान में थी। उसके बाद बहुत सारी तहरीकों में उनका बड़ा अहम जो है वो किरदार रहा है। बहुत सारी बातें हैं, मेरा अपना ज़ाती तजुर्बा है, मैं ख़ुद सिंधियानी तहरीक का हिस्सा रही हूँ, वो आगे चल के हम बातचीत करते रहेंगे। लेकिन इस वक्त जो काम जो किया है कासिम सोढर साहब ने, ये किताब हम उस पर बात करेंगे और किताब का नाम है Feminism और सिंधियानी तहरीक की जदोजहद। सिंधियानी का मतलब, जो लोग अगर सिंधी बिल्कुल नहीं समझते तो सिंधियानी का मतलब है कि सिंधी औरत, और इसको बड़ी मोहब्बत से, जैसे अब आप कहते हैं, कहना चाहें ना सिंधी औरत को एक मोहब्बत का नाम दे दें तो आप कहेंगे सिंधियानी। आ, ये किताब जो है कासिम सोढर साहब ने लिखी है, जो कि इस वक्त इस्लामाबाद में कायदे आज़म यूनिवर्सिटी में इल्म तदरीस के शोबे से वाबस्ता हैं। उसने कायदे आज़म यूनिवर्सिटी से ही जो है वो मास्टर्स किया, एम फिल किया और उसके बाद चाइना से जो है वो पीएचडी।
की जो है वो डिग्री ली। इन्होंने ये किताब जो है सिंधी में लिखी है। आ, हमारी इस पर तनकीद भी है कि भाई ये सिंधी में ही क्यों है, इसको उर्दू और अंग्रेज़ी में होने चाहिए। वो आखिर में हम उससे पूछेंगे कि ये क्यों नहीं तर्जुमा कर रहे हैं, ये क्या होगा। लेकिन इस वक्त सबसे पहले मैं कासिम साहब से यही पूछना चाहूँगी कि आपने इस किताब को लिए क्यों सोचा कि सिंधियानी तहरीक को जो है वो डॉक्यूमेंट करना चाहिए और इसकी क्या अहमियत है Pakistan के सियासी तनाज़ुर में भी और ख़ास तौर पर Pakistan में जो औरतों की सियासी जदोजहद है या समाजी जदोजहद है या फेमिनिस्ट मूवमेंट है, उसमें आप क्या समझते हैं कि सिंधियानी तहरीक के इस काम की क्या अहमियत है और इस किताब की क्या अहमियत है? और थोड़ा सा हमें ये भी ब्रीफ करेंगे किताब के अंदर जो है वो।
शुक्रिया। सबसे पहले ब्लैक होल और पूरी टीम का शुक्रिया जिन्होंने ये अपॉर्चुनिटी फ़राहम की, और मैडम आपका भी शुक्रिया कि इतने शार्ट नोटिस पे आपने रज़ा ज़ाहिर की इसको मॉडरेट करने के लिए। सारी ऑडियंस जो जो यहाँ पे बैठे हुए हैं, जो ऑनलाइन हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब का शुक्रिया। अब सबसे पहला जो बुनियादी सवाल है आपका कि इस किताब लिखने का ख़याल कैसे आया। ये बेसिकली एक जर्नी है जो मैंने इस किताब के अंदर भी मेंशन किया है इसको कि ये तीन साल की जर्नी है और तीन साल की मेहनत के बाद ये किताब जो है वो पब्लिश हुई है। आ, मैं बेसिकली पीएचडी कर रहा था शंघाई यूनिवर्सिटी चाइना से, और मेरा जो पीएचडी का मौजू है वो इससे बिल्कुल डिफरेंट है। वो लेफ़्ट की मूवमेंट सिंध और बलूचिस्तान की, उस पर मेरा काम है। लेकिन काफ़ी अरसे से मैं न्यूज़पेपर्स वगैरह में लिखता रहता था, तो उसमें मतलब मेरा ये ख़्याल था कि ये एक ऐसी तंजीम है सिंधियानी तहरीक जो कि ना तो उस हवाले से हमें ज़्यादा कोई चीज़ें उर्दू और इंग्लिश में मिलती है, लेकिन इवन इस हद तक कि सिंधी में भी इस हवाले से कोई मवाद वगैरह मौजूद नहीं था। तो आ, उस दौरान मेरे पीएचडी के टाइम के दौरान एक कॉन्फ्रेंस होने जा रही थी यूनिवर्सिटी, गोएथे यूनिवर्सिटी है जर्मनी में, फ्रैंकफर्ट शहर में। तो उसके लिए आ, मैंने ये मौजू चुना कि मैं कुछ फेमिनिस्ट मूवमेंट जो Pakistan की रही हैं उस पर मैं काम करता हूँ और उस पर एक पेपर लिखता हूँ। तो मैंने दो बेसिकली तंजीमें थी जिनको एज अ केस स्टडी लिया, एक सिंधियानी तहरीक और दूसरी वुमेन एक्शन फोरम। और वो पेपर मेरा एक्सेप्ट हो गया, मैं वहाँ गया, मैंने वो प्रेजेंट किया गोएथे यूनिवर्सिटी में। तो जब मैं वो पेपर प्रेजेंट कर रहा था उस टाइम जो ऑडियंस वहाँ पे मौजूद थी, मतलब वो उस ऑडियंस में ज़्यादातर तो यूरोप से ही लोग थे, आ, लेकिन अमेरिका और डिफरेंट और जगहों से भी वहाँ पे लोग बैठे हुए थे। तो जब सिंधियानी तहरीक का मैंने तारुफ़ करवाया कि इस तरह की एक ग्रास रूट्स लेवल की मूवमेंट है जिसमें बहुत कम पढ़ी लिखी ख़वातीन या बिल्कुल अनपढ़ ख़वातीन वो लीड कर रही थी, उन्होंने एम आर डी में ये किया वो किया, तो वो जो फेशियल एक्सप्रेशंस थे वो बड़े मतलब इंस्पायरिंग थे मेरे लिए। और आपको पता होगा कि जर्मनी में ज़्यादातर सोशल साइंसेज में जो फोकस है तो वो बड़ा ग्रास रूट लेवल को मतलब वो पसंद करते हैं रिसर्च वगैरह के हवाले से।
वहाँ से मैं जैसे ही लौटा तो उसके बाद मेरा एक लेक्चर शंघाई यूनिवर्सिटी में इसी मौजू पे वहाँ पे साउथ एशियन स्टडी सेंटर उसमें रखवा गया रखवाया गया। तो उस लेक्चर के दौरान भी मुझे लगा कि काफ़ी हद तक, क्योंकि वहाँ पे डिफरेंट ऑडियंस में लोग बैठे हुए थे, जिसमें specially those who from Bangladesh and India, उनको वुमेन एक्शन फोरम का पता था, थोड़ा बहुत उन्होंने उनके बारे में सुना था, लेकिन Sindhiani Tehreek was totally unknown movement. और मुझे ये बड़ी हद तक मुझे लग रहा था कि एक रिसर्च गैप है, कि इस लेवल की एक तंजीम है जिसके हवाले से लोगों को कोई ज़्यादा पता नहीं है। फिर मेरा वो इंटरेस्ट बढ़ता गया कि एक छोटे से रिसर्च पेपर तक महदूद क्यों रहें, क्यों ना इसको मैं थोड़ा एक्सटेंड करके एक को इसको जो है एक बुक फॉर्म में लेकर आता हूँ। और उस टाइम से मैंने इस पर फर्दर काम करना शुरू कर दिया। और क्योंकि उस टाइम पीएचडी थीसिस भी था मेरा, तो ज़ाहिर बात है पैरेलल दोनों चीज़ों को चलाना थोड़ा डिफ़िकल्ट था। बहरहाल मैं जब मैं वापस आया पीएचडी कंप्लीट करके, तो उसके बाद मैंने इस पर फर्दर काम करना शुरू कर दिया, मैंने इंटरव्यूज़ करना शुरू कर दिया, डेटा कलेक्शन वगैरह सारा कुछ था। और इस दौरान के बीच में बहुत सारे ऐसे लोग भी, हज़रात भी मिले जिन्होंने बड़ी तनकीद भी की कि आप मर्द हो के औरतों पे काम कर रहे हैं, ठीक है, आप अजीब ज़हनियत कर रहे हैं, पता नहीं क्या क्या, इस तरह की सारी चीज़ें। लेकिन बहरहाल अब ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था काम करने के हवाले से कि एक तरफ मेरा अपना इंटरेस्ट भी था कि मैं इस पे काम करूं, दूसरा ये कि आप ऐसी मूवमेंट पे, एक, एक ऐसी तंजीम पे काम कर रहे हैं जिसके हवाले से पहले आपको कोई डेटा मतलब बुक या उस फॉर्म में नहीं मिलता, कोई काम ज़्यादा है नहीं। फिर मैंने कांटेक्ट किया उसी तंजीम के जो लीडरशिप थी उनसे कि मैं इस पे काम करना चाहता हूँ, लेकिन आपका मुझे तआवुन चाहिए। तो मज़े की बात यह है कि उस तंजीम के अंदर भी कोई डेटा कलेक्ट कलेक्टेड नहीं था कि इस हवाले से ना कि आप थोड़ा सा कोई सीक्वेंस में चीज़ें रखें। तो उन्होंने मुझे बताया कि हैदराबाद की साइड में एक छोटा सा गांव है पब्बन शरीफ के नाम से, तो आप उधर जाएं, उधर हमारी एक बड़ी लाइब्रेरी है और उसमें 1970 टिल डेट हमारे पास जो मैगज़ीन्स थे पार्टी के, क्योंकि ये सिंधियानी तहरीक अवामी तहरीक का एक फ्रंट है जो एक मार्क्स लेनिनिस्ट माओइस्ट पार्टी रही है, तो उन्होंने कहा कि वो सारा मवाद हमारे पास पड़ा हुआ है, हम आपको देंगे, फिर आप उसमें से जो निकाल सकते हैं तो निकालें। तो मैंने कहा हम रिसर्चर हैं, हमारा काम ही यही है, आप मुझे उस पर एक्सेस दे दें। तो उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त एक्सेस दी, खाना पीना रहने का बंदोबस्त किया उन्होंने। तो वो पूरे के पूरी जितनी भी डॉक्यूमेंट्स थी वो ज़ाहिर बात है इतने अरसे से पड़ी हुई थी, वो मट्टी वगैरह सब कुछ उनको निकालना और उसमें से जो जितनी जितनी चीज़ें थी फ़ोटो कापी करवा के वो मैंने डेटा निकाला। और डेटा निकालने के बाद जब मैं उनको पढ़ रहा था तो वो जो मेरा इंटरेस्ट था और भी ज़्यादा बढ़ रहा था कि ऐसी ऐसी ख़वातीन जो बिल्कुल उस पेजेंट बैकग्राउंड से हों, जिन्होंने कभी मतलब स्कूल का मुंह नहीं देखा हो, कभी गई नहीं नहीं हो, उसके बावजूद वो इस लेवल पे हैं कि एम आर डी में वो रास्तों पे आ गई हैं, वो मूवमेंट कर रही हैं, तहरीक चला रही हैं। और उनके जो प्रोग्राम्स थे उसमें शेख अयाज़, उस्ताद बुखारी जैसे बड़े बड़े जो शोरा सिंध के, वो चीफ गेस्ट के तौर पर बैठे हैं। और उसमें शेख अयाज़ के ये अल्फाज जो मैंने किताब में कोट भी किए हैं कि वो हैरान होकर ये पूछें कि पलीजो साहब जो रसूल बख्श पलीजो अवामी तहरीक के लीडर थे, फाउंडर थे, तो उनसे वो पूछ रहे हैं कि सच सच बताएं, ये जो खातून अभी तकरीर कर रही है ये वाकई अनपढ़ है, हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं आप? क्योंकि इस लेवल का उनका जो ना वो जोश जज्बा और जिस हिसाब से वो बोल रही हैं। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें थी जो मुझे अट्रैक्ट कर रही थी कि इस पर फर्दर जो ना काम किया जाए। फिर मैंने डिफरेंट एंगल से उसको देखा, इंटरव्यूज़ वगैरह किए और एक तीन साल के पूरे प्रोसेस के बाद ये जाके जो है इस शक्ल में किताब जो है ना वो सामने आई।
मुझे एक वाक़या याद आता है, क्योंकि मैं ख़ुद सिंधियानी तहरीक का हिस्सा रही थी, तो बाद में मैंने जब छोड़ दिया और डेवलपमेंट सेक्टर में काम करने लगी, तो एक दफ़ा लाहौर में किसी वर्कशॉप में मुझे जाने का मौका मिला, तो वहाँ पर मुझे एक पंजाबी की शायरा जो थी वो मिली मुझे। तो हम बैठे बातें कर रहे थे, तो मैंने कहा कि जी मैं सिंधियानी तहरीक में भी रही हूँ। उसने कहा आप सिंधियानी तहरीक में रही हैं? इतना खुशी से उठी और फिर दोबारा मुझे गले लगाया। उसने कहा कि तुम्हें पता है कि सिंधियानी तहरीक ने मेरे लिए क्या किया है। एंड I was surprised कि भाई पंजाब की शायरा, उस पर सिंधियानी तहरीक क्या असर कर सकती। तो उसने बताया कि कुछ साल पहले, दस साल पहले मैं पलीजो साहब ने हमारा जो है एक टूर जो है वो लगाया था हमने सिंध का, वहाँ पर हम गए, गांव में औरतों के साथ मिले। तो कहती है मैं एक गांव में गई, वहाँ पर एक औरत जो है वो चूल्हे पे खाना लकड़ियों के साथ बना रही थी। तो मैं उनके साथ जाके बैठ गई और मैंने उससे पूछा कि मैंने कहा कि यार यहाँ तो बहुत गुर्बत है सिंध के अंदर और अभी तक देखो गैस नहीं है, ये नहीं है, आप बहुत मुश्किल ज़िंदगी गुजार रहे हैं और ये वो। तो उसने कहा कि या हम तो बिल्कुल मुश्किल ज़िंदगी गुजार रहे हैं और हम उसके लिए लेकिन जदोजहद कर रहे हैं, उससे निकलने के लिए जदोजहद कर रहे हैं, लेकिन आप भी गरीब हैं, पंजाब भी गरीब है। तो कहती है कि मैंने कहा कि हम कैसे गरीब हैं? तो कहते हैं कि हम कम से कम अपनी ज़बान को तो बचाया हुआ है, हमने अपनी ज़बान में तो शायरी करते हैं, लेकिन आप अपनी ज़बान में नहीं बोल सकते, आप अपनी ज़बान में शायरी नहीं कर सकते। तो कहती है कि उस दिन मुझे लगा कि ये जो चूल्हे पे बैठी हुई औरत है वो बहुत ही बाशऊर औरत है और वो सिंधियानी तहरीक की मेंबर थी। और मैं जब वापस आई तो मैंने कहा कि मैंने तो पंजाबी में ही शायरी करनी है अब। तो उसके बाद कहती है मैंने पंजाबी में ही शायरी को कंटिन्यू किया। तो उसका कहने का मकसद ये था कि इस तरह की जो अवेयरनेस है, जो गांव में बैठी हुई ख़वातीन है।
कासिम, एक जो बात मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगी कि आ, हमने ख़ुद देखा है, सबने देखा है, ए, आ, जो एम आर डी की मूवमेंट थी उसमें 12 साल से लेके 60 साल की जो ख़वातीन हैं वो जेलों में गई, वो ख़ुद जो है गिरफ़्तारी दी और सिंध में, पंजाब में भी दी ख़वातीन ने, लेकिन सिंध में बहुत ज़्यादा दी और सिंध में सिंधियानी तहरीक की ख़वातीन ने जो है वो दी। फिर हमने देखा काला बाग डैम की मूवमेंट चली, हज़ारों ख़वातीन जो हैं वो रास्तों पे निकल आती थी, वो चलती थी, मार्च करती थी। हर मसले पर जब भी कोई सिंध का मसला हुआ वो निकल आई, भूख हड़तालें की, जेलों में गई और बच्चों के साथ निकली। ये एक बहुत बड़ा जो है वो जोश भी है, जज्बा भी है, लेकिन उसके साथ साथ जो है ना उसके पीछे कोई स्ट्रेटजी होगी जिसकी वजह से वो इतनी मुनज़्ज़म थी कि वो निकल आई। तो आप उसको कैसे समझते हैं कि सिंधियानी तहरीक की जब आपने ये सारा इंटरव्यूज़ किए होंगे कि क्या ऐसी हिकमत अमलियाँ थी जिसकी वजह से ये सारी जदोजहद जो है वो चल सकी? और जैसे आपने कहा कि रूरल ख़वातीन जो लीडरशिप रोल में थी, और फिर इसी के साथ ही लिंक है आप मेरा सवाल कि जो बाकी तंजीमें थी जैसे वेफ है ख़ास तौर पर, और वो भी उसी वक्त ही बनी थी 1982 में ही, तो आप क्या फ़र्क देख रहे थे और क्या सिमिलरिटीज़ देख रहे थे इसमें, क्या कोऑपरेशन थी, क्या कंट्राडिक्शंस थे?
देखिए मैम, पहले तो जिस तरह थोड़ी देर पहले आपने बताया कि अगर हिस्ट्री देखनी है हमने सिंधियानी तहरीक है तो 1982 से वो स्टार्ट नहीं होती। अब उसमें एक चीज़ है कि फॉर एग्ज़ाम्पल 1970 में, बल्कि 1969 में एक बड़ी मूवमेंट चली, हैदराबाद से स्टार्ट हुई कि जो वोटर लिस्टें थी ये डिमांड आई कि उनको आप सिंधी में पब्लिश करें, क्योंकि ये जनरल यहया खान के टाइम पीरियड में ये एक मतलब आर्डर आया कि ये वोटर लिस्टें हम उर्दू में पब्लिश करेंगे।
हम्म।
तो उस वहाँ से ये मज़ाहमत स्टार्ट होती है जिसमें सिंधियानी तहरीक एक रोल प्ले करती है। हालांकि सिंधियानी तहरीक उस टाइम पे एज़ अ तंजीम मौजूद नहीं है, आ, लेकिन अदी जो है हमारी अख्तर बलोच जो जीजी ज़रीना की बेटी, तो उनका सबसे पहले मतलब वो जामशोरो में हॉस्पिटल में वो बैठे हुए हैं, रसूल बख्श पलीजो साहब वहाँ पे एडमिट हैं, जीजी ज़रीना बैठी हुई हैं। तो वो यंग बच्ची उनसे पूछती है अपने माँ बाप से कि ये जो स्टूडेंट्स कुछ बैठे हुए हैं टंडो जाम यूनिवर्सिटी के, हैदराबाद प्रेस क्लब, और वहाँ पे भूख हड़ताल कर रहे हैं, तो I want to join them. तो वो पलियो साहब से पूछती हैं कि क्या ऐसा तो नहीं होगा कि मैं लड़की हूँ और जाके अगर मैं उनको ज्वाइन करती हूँ तो लोग मुझे कहें कि ये कोई मतलब पता नहीं क्या है, ठीक है, उस हिसाब से मुझे गालियाँ निकालना और इस तरह से कुछ मुझे गलत कहें।
तो पलियो साहब उनको रिस्पॉन्ड करते हैं कि अगर तुम्हारे मतलब दिल में एक जहन में एक जज्बा है कि तुम कुछ करना चाहती हो कुछ लोगों के लिए, अपने लोगों के लिए, तो फ़ौरन से तुम्हें जाना चाहिए, कोई मसला नहीं है। तो वहाँ से ये तहरीक स्टार्ट होती है कि वो अपनी कुछ जो उसकी फ्रेंड्स हैं उनकी, उनको वो साथ लेती है और जाते हैं, वो एक मतलब बैनर शैनर बना के वहाँ पे बैठ जाती हैं। और वो इस हद तक वो तहरीक वहाँ से ज़ोर पकड़ती है, क्योंकि वो पहले स्टूडेंट्स बैठे हैं उनका भी असर था, लेकिन जब ख़वातीन आ गई और ये दो तीन थी, उनके बाद कुछ और ने उनको ज्वाइन किया, तो जो उस टाइम के सबसे बड़ी लीडरशिप थी सिंध की, ठीक है, कि हैदर बख्श जतोई से लेकर दूसरे बड़े बड़े जो लोग थे वो सारे वहाँ पे उन कैंप्स पे आना शुरू कर दिया उन्होंने। उसके बाद जो वहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन थी मकामी, वो पुलिस फोर्स आती है, इनको समझाते हैं कि आप जो चली जाएं, आप लड़कियां हैं, क्योंकि आपके साथ मसाला मसाइल होंगे, ये होगा वो होगा। और इवन इस हद तक कि पलियो साहब का पूछते हैं कि वो कहाँ पे हैं, तो हम उनसे बात करें ताकि जो ना ये सारा सिलसिला ख़त्म हो। बहरहाल पहली गिरफ़्तारी जो दी सिंधियानी तहरीक ने वो वहाँ से स्टार्ट होती है। इन्होंने कहा कि हम जेल चली जाएंगी लेकिन हम जो है यहाँ से उठेंगी नहीं। उन्होंने कहा पुलिस ने कि अगर आप चली जाएं तो हम कोशिश करते हैं कि बहुत जल्द दो चार दिनों के अंदर कोई आर्डर पास होगा और ये वोटर लिस्टें सिंधी में ही पब्लिश होंगी। इन्होंने कहा हम नहीं नहीं जाएंगे। बहरहाल वहाँ से उन्होंने गिरफ़्तारी दी, वो चली गई। एक साल के बाद 1970 में सिंध के अंदर एक और बड़ी तहरीक ने ज़ोर लिया, जो ये जो ज़मीनें थी, बैराजेस बने सिंध के अंदर, तो वो जो नॉन सिंधीज़ थे उनमें डिस्ट्रीब्यूट की गई। तो उसके ख़िलाफ़ वो एक नीलाम बंद करो तहरीक का नाम था, जो तहरीक उठी वहाँ से। तो उसके अंदर भी अगर काफ़ी हद तक मैंने नाम वगैरह भी मेंशन किए हैं उसमें कि वो जो पेजेंट बैकग्राउंड से जो ख़वातीन थी गांव से, तो उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का रोल प्ले किया उस मूवमेंट के अंदर, और वो जेल वो जेल गई हैं, सारा एक जो प्रोसेस है। लेकिन 1982 में सिंधियानी तहरीक का बनना और वो स्ट्रेटजी के बगैर नहीं था डेफिनेटली। उससे एक साल पहले 1981 में वेफ का बनना होता है, और ये असर था बेसिकली दो चीज़ों का। एक तरफ से 1979 में हदूद आर्डिनेंस पास हुए, और हदूद आर्डिनेंस के तहत जो कुछ उस टाइम वुमेन और नॉन मुस्लिम्स के साथ किया जा रहा था, क्योंकि उसकी पूरी जो है वो दास्तान इस किताब के अंदर भी है, वैसे लोग जानते हैं उस हवाले से कि ना तो आप उनकी गवाही को पूरा मानते हैं, ठीक है, कि एक मुस्लिम होगा तो उसके सामने जो है ना दो नॉन मुस्लिम्स की गवाही मानी जाएगी, दो ख़वातीन की मानी जाएगी, तो वहाँ से आप उनके साथ ये कर रहे हैं। एक ज़िना आर्डिनेंस आया जिसमें आपने जो है ना वो आ, मतलब सेक्सुअल जो एक्टिविटीज़ है आप उनको रेप के साथ जोड़ दिया आपने, ठीक है, वो कोड़े लगा रहे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं सारा कुछ। तो उसके तहत मतलब हम देखें तो बेसिकली वेफ का उभरना वहाँ से स्टार्ट होता है। दूसरा ये कि जब 1979 में भुट्टो साहब को शहीद किया गया, जुडिशल मर्डर हुआ उनका, तो जो पूरा मार्शल लॉ का ज़ोर था वो सिंध के ऊपर आ गया।
तो ज़ाहिर बात है कि जब मार्शल लॉ सबसे ज़्यादा जो ना आप जो मतलब असर उसका पूरा का पूरा सिंध के ऊपर है, तो उस दौरान आपको पता है कि एक 1981 में मूवमेंट भी स्टार्ट हुई, एम आर डी, movement for the restoration of democracy. तो एम आर डी के अंदर बेसिकली अगर देखा जाए तो बेसिकली जो सबसे बड़ा रोल था वो पीपल्स पार्टी का है, और पीपल्स पार्टी के बाद ये अवामी तहरीक ही थी जो उसमें एक बड़ा जो है एक कलीदी किरदार अदा कर रही थी। तो उस मूवमेंट के दौरान ही 1982 में नवंबर में ये तंजीम बनती है सिंधियानी तहरीक, और सिंधियानी तहरीक के बनाने के बाद जो बेसिकली पूरा स्ट्रेटजिकली अगर देखा जाए वहाँ पे जो चीज़ें हुई हैं कि अब इस मूवमेंट को किस तरह आगे बढ़ाया जाए और उसमें वाइडर जो हम कहें कि सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी है उसको किस तरह जो है इसमें शामिल किया जाए। तो उसके हवाले से भी किताब में पूरी डिटेल है कि स्ट्रेटजिकली ये होता है कि डेली बेसिस पे कुछ जत्थे बनाए जाते हैं औरतों के, ठीक है, ग्रुप्स की सूरत में कि आज ये आठ जो ख़वातीन हैं ये हैदराबाद में जाएंगी, फ़लाँ जगह पे प्रोटेस्ट करेंगी, प्रोटेस्ट करने के बाद ये गिरफ़्तारी पेश करेंगी। तो वहाँ पे जैसे वो मतलब सारी जो वो आके मुज़ाहरा करती हैं, ठीक है, वो प्रोटेस्ट करती हैं। प्रोटेस्ट के बाद भी शुरू में ख़ुद जो पुलिस है वो हेजिटेट होती है कि इनको गिरफ़्तार करें या ना करें, कि अगर इनको हम गिरफ़्तार करें पता नहीं उसके बाद क्या होगा। तो उसके बाद जो बड़े मज़ाहिया किस्म के जो नारे वो लगाती हैं ताकि ख़ुद वो इश्तिआल मतलब वो फैल जाए और उससे ख़ुद पुलिस आए और जो ना हमें अरेस्ट करें। एक तरफ से वो गिरफ्तारियाँ दे रही हैं, जिसके बाद दूसरे दिन मतलब जिस दिन वो पहली गिरफ्तारियाँ हुई हैं दूसरे दिन जो जितने भी सिंध के अखबारात थे उनकी हेडलाइंस थी कि बेसिकली अब ये मूवमेंट पूरी सिंध तक जाएंगी क्योंकि हमारी बेटियां और माएँ जो हैं वो भी जेलों के अंदर जा रही हैं। एक तरफ ये एक परसेप्शन जा रही है, दूसरी तरफ वो क्या कर रही थी कि मार्चेस कर रही हैं डिफरेंट बाज़ार्स के अंदर, ठीक है, और स्टार्ट इन्होंने लिया हैदराबाद से, फिर वो आ, मतलब रूरल सिंध तक चला जा रहा है, जिसके अंदर खैरपुर नाथन शाह, दूसरे जो है वो मोरो वगैरह, वहाँ पे भी ख़वातीन मार्च कर रही हैं और लोग जो हैं वहाँ के बेसिकली वो अपनी शॉप्स वगैरह में बैठे हुए हैं, तो उन्होंने चूड़ियाँ उतार के और उनके तरफ फेंकना शुरू कर दिए कि हम लोग मर मर रहे हैं, ठीक है, और इतना मार्शल लॉ का असर है कि सब कुछ है कि अगर हम रास्ते जा रहे हैं कोई और सलाम नहीं करता फ़ौजी को तो हमें जो है थप्पड़ मारा जाता है, ठीक है, हमें तशद्दुद किया जाता है, और आप जो है बड़े आराम से बैठे हुए हैं। तो वो एक गैरत का एलिमेंट भी आ जाता है सिंधियों में, क्योंकि ये एक जो ना मेल डोमिनेंट सोसाइटी में होता है कि देखें मतलब ख़ातून है वो हमारे ऊपर तंज़ कर रही हैं, ये हो रहा है वो हो रहा है, तो उसके बाद वो काफ़ी हद तक मूवमेंट जो है ना ज़्यादा बढ़ती है। तो ये एक पूरा मतलब हम कहें कि एक पूरी हिस्ट्री है कि उस दौरान ये जितनी मूवमेंट चली है, जितना टाइम भी, हालांकि 1983 में ये ज़्यादा इसने ज़ोर पकड़ा है और उसमें हज़ारों की तादाद में सिंधियानी तहरीक जो ख़वातीन हैं डिफरेंट जगहों पे वो गिरफ्तारियाँ पेश कर रही हैं। अब आपने एक सवाल किया मैम कि बेसिकली इसमें एक तो वेफ बनी हुई है और वेफ में और इसमें कोई मतलब क्या डिफरेंस वगैरह है।
उस हवाले से एक चीज़ बड़ी क्लियर है, जिस तरह मैंने पहले भी बोला कि वुमेन एक्शन फोरम का बनना वो था हदूद आर्डिनेंस की रेजिस्टेंस में, और जो वुमेन एक्शन फोरम बनी वो भी सिंध से ही है, कराची से बनी है, ठीक है। लेकिन उसके जब डिफरेंट चैप्टर्स स्टार्ट हुए, वो मतलब लाहौर में भी चैप्टर स्टार्ट हुआ उसका, आगे चल के फिर वो क्वेटा तक चली गई, इस्लामाबाद, इधर उधर। लेकिन उस दौरान अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा जो हमें असर नज़र आता है उस मूवमेंट का वो लाहौर में नज़र आता है। और लाहौर के अंदर बेसिकली बारह फरवरी का दिन था, ठीक है, I think nineteen eighty two है इस तरह के माल रोड पे वो ख़वातीन इकट्ठे होती हैं, ठीक है, उनकी एक जदोजहद है पूरी कि उससे वो हदूद आर्डिनेंस को वो चैलेंज कर रही हैं। लेकिन उसमें एक तो क्लास के हवाले से ये था कि मोस्टली जो एलीट और अपर मिडिल क्लास की जो ख़वातीन थी वो उसको लीड कर रही हैं। लेकिन अब सिंध के अंदर जब सिंधियानी तहरीक बनती है तो उसके साथ जो ज़्यादा उसका असर है वो पॉलिटिकल है, ठीक है। और पॉलिटिकल इस सेंस में कि जब ये एम आर डी मूवमेंट चल रही है तो उसमें आप किस तरह जो है वो मतलब खुल के वो साथ देती हैं और क्या होता है। तो अगर उसमें देखा जाए तो मतलब ज़्यादातर वुमेन एक्शन फोरम या जो जितनी भी तंजीमें उनसे पहले भी रही हैं, जिस तरह आल Pakistan वुमेन एसोसिएशन थी अपवा के नाम से, इस तरह डिफरेंट ओरिजिन मूवमेंट्स रही हैं, इवन सोशल मूवमेंट्स रही हैं। तो उनको अगर कंपेयर करें सिंधियानी तहरीक से तो सिंधियानी तहरीक ज़्यादा एक पॉलिटिकल असर के तौर पर, और वो क्योंकि एक लेफ़्ट की पार्टी के फ्रंट के तौर पर वो सामने आई हुई है, क्योंकि वेफ एक अलग से तंजीम है, ठीक है। तो उस हिसाब से उनका ज़्यादा काम औरतों तक, औरतों के हकूक़ तक ही रहा है। लेकिन सिंधियानी तहरीक क्योंकि एक वाइडर जो ना एक हम उसको कहेंगे बैकग्राउंड के तौर पर वो सामने आई, जिसमें पॉलिटिकली भी किरदार अदा करना है, सोशली भी किरदार अदा करना है, तो इस तरह की जो है वो डिफरेंट चीज़ें उसके साथ जो है वो आ जाती है। इवन इस हद तक कि अगर वेफ को देखा जाए तो 1981 में बनती है, पूरा एक डिकेड के के बाद 1991 में WAF actually declared that it was a political movement. पूरा डिकेड जो उनका वो अपोलिटिकल मूवमेंट खुद को कहते थे, ए पॉलिटिकल है हम, ठीक है। हालांकि उसके बहुत ज़्यादा फ़वाद भी उनको हुए हैं कि थोड़ा सा वो सेंसर वगैरह उनकी बातें नहीं होती थी मीडिया में इस तरह की, लेकिन एटलीस्ट मतलब वो खुद को पॉलिटिकल नहीं कहलवाती थी पूरे दस साल तक। लेकिन सिंधियानी तहरीक शुरू से खुद को पॉलिटिकल कहलवाती है और वो फोर फ्रंट पे है, उसी तरह जिस तरह मर्द जो हैं पॉलिटिकल जो एक्टिविस्ट थे वो मतलब उनके साथ शाना बशाना चल के वो जदोजहद कर रही है। तो मेरे ख्याल से जो बड़ा डिफरेंस है वो यही है कि वो जस्ट औरतों के हकूक़ तक की बात उनकी महदूद नहीं है, लेकिन औरतों के साथ साथ वो क्लास स्ट्रगल की भी बात कर रही हैं, वो डेमोक्रेसी की भी बात कर रही हैं, वो जो जेंडर इम्बैलेंस है सोसाइटी के अंदर उसकी भी बात कर रही हैं। तो वाइडर जो ना वो सेक्शन में अगर हम देखें कि वो कौमी अवामी जमहूरी इनकलाब की बात है, ठीक है, सिनफ़ी इनकलाब की बात है, तो इस तरह से एक वाइडर जो ना वो रेंज में वो काम कर रही हैं।
कासिम, ये एक बात होती है कि जब आप पॉलिटिकल तंजीम का हिस्सा हैं, ज़ाहिर है वो अवामी तहरीक का फ्रंट थी सिंधियानी तहरीक, और सिंधियानी तहरीक की लीडरशिप हो सकता है कि उतनी इंडिपेंडेंटली काम ना कर सकती हों जो कि एक वेफ की तरह की ऑर्गेनाइजेशन जिस तरह कर सकती हैं, क्योंकि ज़ाहिर है कि आपको पूरी एक पॉलिटिकल एजेंडा को साथ जो है वो लेके चलना पड़ता है। तो आप क्या समझते हैं कि सिंधियानी तहरीक का जो काम था, जो औरतों के एक्सक्लूसिव इश्यूज़ थे, लाइक कारोबारी का इशू था, Education का इशू था, एम्प्लॉयमेंट का इशू था, लेबर का, तो ये सारे ये जो मिल्कियत में हिस्सेदारी का जो है इशू है, जो औरतों के साथ जो है वो जुड़े हुए हैं, मतलब वो ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं उन पर। ज़ाहिर है कि और एक दूसरा पहलू ये भी होता है कि हम समझते हैं कि जब आ, सियासी निज़ाम बदलेगा तो ख़ुद ब खुद औरतों की जो है वो सूरत हाल बदलेगी, लेकिन हमने देखा है कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि चीज़ें खुद ब खुद हो। ये ऐसे ही है कि जैसे कि तालीम बढ़ जाएगी तो औरतें एम्पावर्ड हो जाएंगी, ये ज़रूरी नहीं है। मतलब ये this can be a tool to achieve women empowerment, women emancipation, लेकिन ज़रूरी नहीं सारी। तो आप क्या समझते हैं कि सिंधियानी तहरीक ने, क्योंकि उनकी पॉलिटिकल जो मूवमेंट है वो तो बहुत ही शानदार रही है, और जो आप स्ट्रेटजीज़ की बात कर रही हैं, I know कि स्टडी सर्कल्स रहते थे, ये कोई गिरफ्तारी पेश करने के पीछे पूरी एक कहानी होती है ना कि वो औरत मोटिवेटेड है, औरत जो है वो समझती है इन चीज़ों को, तो वो पूरी कहानी है उसके पीछे। तो आप क्या समझते हैं कि जो औरतों के मसाइल हैं, जो समाजी मसाइल हैं, उस पर भी सिंधियानी तहरीक ने काम किया एक्सक्लूसिवली, या सिर्फ पॉलिटिकल जो इश्यूज़ हैं उसी पर ही उनका फोकस रहा है, या औरतों के जो अपने इनफरादी हुकूक हैं उस पर भी उनका फोकस रहा है?
मैम, मेरी जो रिसर्च है और इस किताब के अंदर मैंने उसको डिवाइड भी किया है कि उसका पॉलिटिकल किरदार क्या था, सोशल क्या था।
हाँ।
तो मैं समझता हूँ दोनों तरफ से उनका किरदार है। और अगर हम जस्ट सोशल इश्यूज़ की बात करें तो सोशल इश्यूज़ में मतलब सिंध में एक सबसे बड़ा जो मामला है वो ऑनर किलिंग का है।
हम्म।
ऑनर किलिंग के हवाले से वो भी स्पेशली जो नॉर्दर्न सिंध है, फॉर एग्जांपल जैकबाबाद, शिकारपुर, कंधकोट वगैरह, ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, सिंधियानी तहरीक उन डिस्ट्रिक्ट्स में गई है, ठीक है, और वहाँ पे लोगों को जाकर उन्होंने मोटिवेट किया है। इवन रिसर्च कंडक्ट करने के हवाले से उन्होंने कई मतलब दो तीन दहाइयों तक मतलब पूरा डेटा कलेक्ट करके कि क्या क्या होता रहा है वो उन्होंने किया है। दारुल अमान गई हैं, वहाँ पे जो औरतों के साथ मसाइल थे उनसे वो मिली हैं, उनको हाईलाइट किया है वो। और साथ में ये क्योंकि वही वही बात आती है कि अवामी तहरीक एक फ्रंट के तौर पर ना, तो उसमें ये भी चीज़ें हैं कि कई ऐसी फैमिलीज़ हैं जो कि बेसिकली मतलब उनके गांव में, उनके पूरे सोसाइटी के अंदर, उनके एरियाज़ में ऑनर किलिंग के वाक़यात बहुत ज़्यादा होते थे, लेकिन जब वो इस पार्टी में शामिल हुए तो उसके बाद डेफिनेटली वो एक Education का सिस्टम बढ़ा, लोगों को पता चला कि इस तरह नहीं करना चाहिए, क्या बहरहाल उससे जो है एक पूरा है।
सोशल हवाले से उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है। मसलन ये गांव के अंदर बड़े मसाइल होते थे कि जो औरतों की डिलीवरी के ज़रिए मतलब वो टाइम पे नहीं होती थी और काफ़ी ख़वातीन की डेथ हो जाना, तो उस पर उन्होंने पूरी पूरी कैंपेन्स चलाई हैं, बड़ी जदोजहदें की हुई हैं कि बेसिकली ये गवर्नमेंट के से डिमांड करना और उनको जो है मजबूर करना कि बेसिकली आप डिलीवरी सेंटर्स वगैरह का दें इन लोगों को, ठीक है, उसके तहत उनको जो फैसिलिटीज़ वगैरह वो। सबसे बड़ी बात वुमेन Education के हवाले से उनका बड़ा ज़बरदस्त किस्म का किरदार है कि आप गांव-गांव जा रहे हैं, लोगों से मिल भी रहे हैं, आप जो पॉलिटिकल एक आपकी जो मूवमेंट है उसके अंदर आप उनको शामिल कर रहे हैं, ठीक है। देखिए सोशल हवाले से ये सिर्फ नहीं है कि मतलब मैं ज़ाती तौर पर सोशल और पॉलिटिक्स को अलहदा अलहदा नहीं देखता। ये मैंने किताब के अंदर भी मेंशन किया है कि पॉलिटिक्स हर जगह है, ठीक है, तो जब तक आप जो ना उसको आप अलहदा नहीं कर सकते।
सही।
तो मसलन एक अगर लॉन्ग मार्च होती है, ठीक है, और उसके अंदर है सिंधियानी तहरीक की जो ख़वातीन है वो हज़ारों की तादाद में बच्चों के साथ वो कंधकोट से निकलती हैं, ठीक है, वो पूरा सिंध क्रॉस करके वो कराची पहुंचती हैं। तो ये पॉलिटिकल के साथ साथ वही है कि एक आपकी सोशल मोबिलाइजेशन भी है, ठीक है, कि आपके मतलब ज़ाहिर बात है आप उस खित्ते से आ रही हैं, उस इलाके से आ रही हैं जहाँ पे खातून का बाहर निकलना बड़ा मायूब समझा जाता है, लेकिन आप जो ना वो रातों की रातें पूरी इतने महीनों तक आप चल रहे हैं, सारा कुछ है, तो वो उसके अंदर आ जाता है। लेकिन वो ये कि सोशल इश्यूज़ से रिलेटेड है, इन्होंने आनर किलिंग को चैलेंज किया है और चैलेंज इस हद तक किया है कि जो वडेरे हैं सिंध के, क्योंकि वो प्रोटेक्शन देते हैं ज़्यादातर आनर किलिंग के हवाले से कि वही जरगे करेंगे, सारा कुछ होगा, उनके घरों के बाहर उन्होंने धरने दिए हैं, ठीक है, उनके घरों के ऊपर उन्होंने जो ये चूड़ियाँ फेंकना और इस तरह जो उनको बुरा भला कहना, ये हुआ है कई जगहों पे, ठीक है। और घरों के अंदर जाके सिर्फ ये नहीं है कि औरतों के साथ मिलना, औरतों को ये कहना कि आप अपने जो घर के मर्द हज़रात हैं आप उनको बुलाएं, वो हमारे भाइयों की तरह हैं, हम उनसे बात करना चाहते हैं। तो वहाँ बैठ के उनको ब्रीफ करना कि बेसिकली औरतों के हकूक़ क्या हैं, ठीक है, मर्दों के हकूक़ क्या हैं, ठीक है, क्या होगा। तो ये पूरा एक Education का जो सिस्टम है उनको समझाना, ये सारा कुछ करना, वो हुआ है। और फिर दूसरी बात ये है कि ज़ाहिर बात है जब कोई भी शख्स अगर मतलब अवामी तहरीक में शामिल हो रहा है तो उसका ख़ानदान पार्टी में शामिल हो रहा है, तो उसके ख़ानदान के शामिल होने से ये हो रहा है कि ख़वातीन भी एम्पावर हो रही हैं, ठीक है, उनके एमेंसिपेशन के हवाले से वो चीज़ें हमें नज़र आ रही हैं। तो वो आनर किलिंग, Education, ठीक है, इस तरह ये जो डिलीवरी के मैंने आपको मसाइल बताए ये हो, इस तरह इवन वटा सटा ये बड़ा जो है वहाँ पे कुरान से शादी, ठीक है, इस तरह उनको आप चैलेंज करना, छोटी उम्र की जो लड़कियाँ हैं उनको बड़े बड़े उम्र के जो मर्द हज़रात हैं उनसे शादियाँ करवा देना, और सबसे बड़ी बात कि उनकी मर्ज़ी ना पूछना, ठीक है, कि मतलब वो शादी निकाह के टाइम वो बैठी हुई हैं और वो ख़ुद नहीं बोल रही, उनकी कोई ताई पता नहीं कोई साथ बैठी हुई वो करिए कबूल है कबूल है, ठीक है, या कोई अपनी माँ उसको जो है पकड़ के यहाँ से वो उसका सर हिला रही है कि कबूल है। तो इस तरह की चीज़ों को चैलेंज करना कि भाई नहीं ये उसकी मर्ज़ी है, आप उससे पूछें, और वो भी उन एरियाज़ में जहाँ पे ये बात करना भी एक टैबू के तौर पे मौजूद था, ठीक है, तो ये सब उन्होंने किया है। हाँ ये ज़रूर है कि उनका जो डोमिनेंट हम कह सकते हैं कि जो आ, मतलब आस्पेक्ट है वो पॉलिटिकल है, पॉलिटिकली उन्होंने ज़्यादा मतलब उस पर रोडों रास्तों पे ये सारा कुछ उन्होंने एक प्रैक्टिकली जो वो किया है, लेकिन सोशल इश्यूज़ पे भी बहुत ज़्यादा उनका काम है और उन्होंने बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई है।
एक जो बात बड़ी अहम सिंधियानी तहरीक के हवाले से ये भी है कि जैसे आपने कहा कि जो मर्द अवामी तहरीक का बना तो वो उसने अपने घर पर जो है काम करना शुरू कर दिया और उनकी बहनें बेटियां जो हैं वो भी पार्टी की मेंबर बनी। लेकिन हाँ, विटनेस हमने किया है कि वो सिर्फ ऐसी खामोश मेंबर नहीं बनी कि बस वो पर्ची लिखवा दी कि मेंबर हैं, लेकिन वो उस स्ट्रगल का जो है वो हिस्सा रही। और उसमें मेरे ख़्याल में फ़ाज़िल राउत साहब को और पलीजो साहब को काफ़ी क्रेडिट जाता है कि उन्होंने अपने ही घर से जो है वो शुरुआत की। उनकी ही अपनी बहनें और बेटियां जो हैं पहले जेलों में गई और बाद में जो है बाकी कारकुनान में जो है वो ये उन्होंने समझा इस अहमियत को और वो उनमें शामिल हुई। एक और जो यूनिक बात थी जो मेरे ख़्याल में बड़ा अहम है, सिंधियानी तहरीक की ख़वातीन के लिए सिंध में जितने भी सिंधियानी तहरीक की मेम्बरान या अवामी तहरीक के मेंबर होते थे वो सब उनके अपने घर होते थे। मतलब इतना ट्रस्ट लेवल था कि आप इधर से निकले, आप ठट्टा में चले गए, आपको पता है कि ये पार्टी का बंदा है, उसके घर चले गए, दो रातें, चार रातें, पांच रातें आप रह लिया, काम किया। तो उस तरह से कोई भी जो है ना, मतलब पूरी पूरी एक फैमिली वाला जो सिस्टम है कि सारा घर है हमारा, और वो राइट समझते थे कि ये तो आपका मतलब पूरा वो जो सोशलिज्म का कॉन्सेप्ट है ना, वो उसी तरह से जो है वो चला। मेरे ख़्याल में उसकी वजह से जो पूरा सिंधियानी तहरीक की मुनज़्ज़म होना, मर्दों और औरतों का इकट्ठे ही काम करना, ये एक बड़ी स्ट्रेटजी थी। और ये नहीं था कि कि अलग थे, मतलब वो स्टडी सर्कल इकट्ठे होते थे, पार्टी के अंदर बैठना इकट्ठा होता था, बातचीत करना, बहस मुबाहिसा, लीडरशिप में जो है वो औरतों का आना, इसलिए जो है उनकी तरबियत जो है वो ज़्यादा रही है। लेकिन एक और सवाल जो, क्योंकि आपने किताब का नाम भी जो लिखा है वो Feminism और सिंधियानी तहरीक की जदोजहद, तो आप आम तौर पर जब हम Pakistan में की बात करते हैं तो होता है कि जी ये जो Feminism है या फेमिनिस्ट जो है वो कोई वेस्टर्न ख़याल है और ये उसकी रिलेवेंस Pakistan में नहीं है। अब आहिस्ता आहिस्ता चेंज हो रहा है ये ख़याल, लेकिन एक और फिर ख़याल ये होता है कि ये अर्बन मामला है, ये रूरल तो है ही नहीं। ये जो Feminism है वो अर्बन को के लिए कहते हैं कि ये वेस्ट का है और रूरल को कहते हैं कि ये जी अर्बन मामला है। और ये जो ख़वातीन के इनफरादी हकूक़ की जब हम बात करते हैं तो ये बुनियादी तौर पर अर्बन एलीट क्लास के मसाइल हैं, ये हमारे मसाइल नहीं हैं। आप कैसे समझते हैं कि सिंधियानी तहरीक की पोजीशन इस पर किस किस्म की थी, क्या थी? क्या वो भी फेमिनिस्ट मूवमेंट का हिस्सा थी, आ, क्या आपने आपने क्या देखा इस पूरे ख्याल में? आपने डिस्कस किया है इसको?
जी जी।
जी।
सबसे पहले तो यही है ना कि Feminism के बारे में जो एक मिसकंसेप्शन है, ठीक है, वो अनफॉर्चुनेटली वो इस जदीद दौर के अंदर भी मौजूद है कि Feminism एक वेस्ट का नज़रिया, क्योंकि वेस्ट का नज़रिया तो फिर डेमोक्रेसी भी है, ठीक है, फिर तो कम्युनिज़म भी है, सोशलिज़म भी है, वो कौन से हमारे अपने, ठीक है। तो अगर उस सेंस में देखें तो ज़ाहिर बात है कि वो सारी चीज़ें आती आती हैं। फिर Feminism को अगर समझना तो डेफिनेटली वो बात करते हैं कि सारे जो जेंडर्स हैं उनमें एक बराबरी की बात है ना, कि वो पॉलिटिकल भी हो, इकनॉमिक भी हो, सोशल भी हो, सारे हवाले से आप बराबर हो। तो उसके अंदर तो कोई इस तरह की चीज़ नहीं है। लेकिन ज़ाहिर बात है कि जब आप कोई स्ट्रगल स्टार्ट करते हैं तो उसके बाद आपके जो अपोनेंट्स होंगे वो हर तरह की स्ट्रेटजी वो भी अपनाएंगे। तो उन्होंने इसको फ़हाशी पता नहीं क्या क्या कह के जो है वो सारी चीज़ें की। अब जो Feminism और सिंधियानी तहरीक का मामला है ये मतलब बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमेना है, क्योंकि मैंने जितने भी इंटरव्यूज़ किए और उस पर जब मैंने पूछा कि आप Feminism के कौन सी आइडियोलॉजिकल ओरिएंटेशन पे आप समझते हैं कि ख़ुद आप पूरे उतरते हैं उस पर, कि मार्क्सिस्ट फेमिनिस्ट हैं, लिबरल हैं, रेडिकल हैं, क्या हैं आप, तो जितनी भी लीडरशिप थी संधियानी तहरीक उन्होंने कहा कि हम फेमिनिस्ट हैं ही नहीं, तो आप हमें लेबल क्यों कर रहे हैं कि जो ना हम कौन से जो ना उसमें आते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो मैंने पूछा कि क्यों आप फेमिनिस्ट नहीं हैं, तो Feminism क्योंकि ये सिर्फ इस हद तक नहीं है कि वो बदनाम चंद हलकों तक नहीं है, ठीक है, Feminism को बदनाम पॉलिटिकल हलकों के अंदर भी किया गया है।
हाँ हाँ।
और इवन दो तीन जगहों पे हमारे प्रोग्राम्स हो चुके हैं इसी बुक लॉन्चिंग के हवाले से। लाड़काना में हम बैठे हुए थे, एक लॉयर थे और वो जिस किताब पे बात करने आए तो उन्होंने जैसे ही स्टार्ट की अपनी टॉक तो उन्होंने Feminism को ही झाड़ना शुरू कर दिया, Feminism ये वो, और उन्होंने जो उसका कंक्लूजन निकाला वो यही था कि Feminism जस्ट एनजीओ है, ठीक है, तो इससे अलहदा कुछ भी नहीं है। तो मैं बैठा हुआ था, मैंने कहा चलें। तो फिर मैं जब आया तो उनको मैंने कहा कि ये किताब का जो पहला चैप्टर है मैंने आपके लिए लिखा है। तो उन्होंने कहा क्या मतलब? मैंने कहा Feminism क्या है वो सारा समझाता है ये। तो बहरहाल अब संधियानी तहरीक कभी नहीं ये चीज़ नहीं मानती, ठीक है, उनकी जो पॉलिटिकल है, उनकी जो लीडरशिप है, वो ख़ुद को कहते हैं कि हम लेनिन और माओ ज़ेदोंग की जो फ़िक्र है कि किस तरह वुमन एमेंसिपेशन हो सकती है, हम उस तर्ज की तंजीम हैं। और उस हवाले से मैंने ये डिबेट दी भी हुई है कि एक तरफ लेनिन है और उनका इंटरव्यू कर रही हैं क्लारा ज़ेटकिन, तो क्लारा ज़ेटकिन जब पूछ रही हैं उनसे लेनिन से, तो ख़ुद लेनिन भी ये कह रहे हैं कि देखें आ, हम communist party of Soviet Union के अंदर एक फ्रंट बनाया जाए, ठीक है, वो औरतों के लिए, और उसके तहत पूरी सियासत हो, और Feminism को मतलब वो भी उस तरह से कोई लेनिन अच्छा कोई नहीं समझ रहा है, क्योंकि उस टाइम ज़्यादातर जो ट्रेंड है वो हमें नज़र आता है वो लिबरल Feminism वाला। और इवन जब मैंने चाइना को पढ़ना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि पहले चैप्टर में इनको डिस्कस करना चाहता था, तो मुझे माओ ज़ेदोंग के भी कुछ इस तरह इसी तरह के कोटेशन मिले हैं कि बेसिकली वो अपनी पार्टी को ये कह रहे हैं कि आप Feminism को और ख़ुद को अलहदा अलहदा रखें। तो ये वहाँ से कॉन्सेप्ट था जो फाजिल साहब का, पलीजो साहब का, कि बेसिकली हम उस Feminism में नहीं आते और हमारा जो है वो अलग अपना एक सिस्टम है। लेकिन जो मैंने आर्ग्यूमेंट दी है इस किताब के अंदर कि लेनिन जिस दौर में थे या माओ ज़ेदोंग जिस दौर में थे, तो उस दौर तक हमें Feminism कोई ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र नज़र नहीं आ रहा। वो एक जो है वो शुरुआती एक टाइम पीरियड है उसका, उस हिसाब से सारी चीज़ें चल रही हैं। लेकिन 1960s और 70s के ऑनवर्ड्स हम देखते हैं तो मार्क्सिस्ट Feminism का असर हमें बहुत ज़्यादा नज़र आता है और उसमें स्पेशली जो कनाडा के अंदर एक बड़ी मूवमेंट चलती है और उन्होंने उनका एक मशहूर नारा था कि no socialism without women's emancipation and no women's emancipation without socialism. तो वो उनको जोड़ते हैं सोशलिज्म को और औरतों की जो आज़ादी है उस हवाले से। तो अब उस टाइम तक मतलब चले माओ ज़ेदोंग तो थे सेवेंटी सिक्स तक, लेकिन लेनिन मौजूद नहीं है और माओ ज़ेदोंग ने भी इस पर कोई ज़्यादा बात नहीं की। तो मेरी आर्ग्यूमेंट ये है कि अगर फॉर एग्जांपल जिस पे मार्क्स ने बात ना की हो तो ये लाजमी है कि लेनिन उस पर बात ना करे, ठीक है, माओ उस पर बात ना करे, क्योंकि मार्क्स ने बात नहीं की तो हम उसको छोड़ देते हैं, ठीक है, कि मार्क्स ने क्योंकि अगर रियासत के जबर की बात की है तो जो ग्रामशी है वो कंसेंट की बात ही ना करते हैं कि कंसेंट भी रियासत इस्तेमाल करती है। तो इस तरह तो नहीं है, ज़ाहिर बात है जो मतलब दौर के हिसाब से चीज़ें होती हैं, ठीक है, आपको कुछ चीज़ें नहीं अडाप्ट करनी होती हैं। आपने जिस तरह थोड़ी देर पहले कहा कि कुछ ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो कहती हैं कि जब सियासी इनकलाब आ जाएगा तो औरत आज़ाद हो जाएगी, ये लेफ़्ट का नज़रिया रहा है और ये यहाँ की बात नहीं है, ओवरऑल इंटरनेशनल लेफ़्ट के अंदर भी ये रहा है, ठीक है, कि देखें क्योंकि ये क्लास स्ट्रगल है, उस क्लास स्ट्रगल के अंदर क्योंकि मर्द भी पिसा हुआ है, तो जब सारे मतलब ये मामला ख़त्म होंगे, ऊंच नीच ख़त्म होगी, क्लास लेस सोसाइटी बनेगी, तो उसके बाद ये है कि औरत खुद ब खुद आज़ाद होगी, ठीक है, वो बाख्तियार होगी। तो ये एक कॉन्सेप्ट रहा है। लेकिन अब क्योंकि ज़ाहिर बात है कि ये जदीद दौर है, इसमें फिर इन्वायरमेंट की भी बात होती है जो कि पहले लेफ़्ट नहीं करता था, दूसरी बहुत सारी और चीज़ें हैं, न्यू लेफ़्ट आ गया है, नई चीज़ें हैं। तो उसके तहत मुझे जो लगा, जो मैंने थियोरेटिकल फ्रेमवर्क दिया है, मुझे लगता है कि मार्क्सिस्ट Feminism के अंदर हम सिंधियानी तहरीक को देख सकते हैं। अब एक चीज़ ये है कि जो फेमिनिस्ट मूवमेंट्स चली हैं, ज़्यादातर जो वुमन ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो प्योरली बात करती हैं औरतों के हकूक़ तक की, ठीक है, वो एक वाइडर उस सर्कल में नहीं जाती। लेकिन आजकल वो ट्रेंड काफ़ी हद तक हमें जो है ना वो टूटता हुआ नज़र आ रहा है। मतलब आजकल एक बड़ी तंजीम है W D F, women democratic front.
तो वो ज़ाहिर बात है एक आर्गन है या प्लेटफार्म है, अवामी वर्कर्स पार्टी से ही वो चीज़ें आ रही हैं, ठीक है। तो इस तरह अगर देखा जाए तो वो फ्रंट के तौर पर तंजीमें काम कर रही हैं, सिंधियानी तहरीक ने भी काम किया है, वो भी है। तो मैंने किताब के अंदर भी और कई जगहों पे मैंने ये बात की है, ख़ुद सिंधियानी तहरीक की लीडरशिप को भी ये कहा है कि जब आप Feminism से, मार्क्सिस्ट Feminism से ख़ुद को जोड़ते हैं तो उसका फ़ायदा ये होगा कि बाकी दुनिया से भी आप कनेक्ट हो सकते हैं और बहुत अच्छे से कनेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि ये सोशल मीडिया है, सब कुछ है। तो आप Feminism से जब कटे रहेंगे और ये होगा कि क्योंकि कोई भी प्रोग्राम Feminism के नाम पे हो रहा है और आप कहें कि हम फेमिनिस्ट हैं ही नहीं, क्यों जाए, तो उससे ये है कि मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक उस चीज़ का नुकसान हो सकता है हमें। और Feminism के दायरे में मतलब मैं तो समझता हूँ कि चलें वो नहीं मानते, लेकिन मेरा अपना एक ज़ाविया है, मैंने खुद जो रिसर्च की है उस हिसाब से तो मार्क्सिस्ट Feminism के अंदर हमें नज़र आती हैं। उसके अंदर वही ज़ाहिर बात है, वो भी मार्क्सिस्ट फेमिनिस्ट जो है क्लास स्ट्रगल की भी बात करते हैं, वो नेशनल क्वेश्चन की भी बात करते हैं। तो एग्जैक्टली सिंधियानी तहरीक ने ये बात की है शुरू से लेकर, लेकिन वो कहीं ना कहीं पे मतलब एक वेग सा मामला है कि उनको मतलब ख़ुद महसूस नहीं किया उन्होंने या कुछ भी था, बहरहाल उन्होंने ख़ुद को जो है उससे अलहदा रखा है। तो उसमें एक चीज़ जो मुझे समझ आई कि बेसिकली ये क्यों हुआ है स्पेशली पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में, तो वही क्लास वाली बात आती है कि भाई Feminism की जब बात होती है तो Feminism की बात करने वाली अपर क्लास की ख़वातीन होती हैं, ठीक है, जो कि एनजीओ में काम करती हैं, ठीक है। तो वो जो एनजीओ में काम करने वाली ख़वातीन हैं तो बेसिकली उनका काम ये है कि वो एक महदूद सर्कल में बात करती हैं, वो किसी पेजेंट ख़ातून की, मज़दूर की, उन, उनकी बात नहीं करती, ठीक है, जो कि ये एक कॉन्सेप्ट बना हुआ है। फिर बात आ जाती है जब इस पर औरत आज़ादी मार्च की, तो उसमें फिर वो मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी नारा भी लगता है, तो उससे भी बड़े मसाइल हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों से फिर अलहदा रखना है आपने, तो ख़ुद को आपने एक औरत तंजीम कहना है, ठीक है, आपने आप ख़ुद को फेमिनिस्ट नहीं कहना। तो मुझे लगता है कि ये एक परसेप्शन है जिसके तहत जो वो सारी चीज़ें जा रही हैं। अदरवाइज़ इससे कोई जो ना मतलब घबराना नहीं चाहिए, जो चीज़ है आप जिसमें फॉल करते हैं जिस कैटेगरी में, तो आपको बात करनी चाहिए।
मेरे ख़्याल में Pakistan के हवाले से जो है वे फोर उन्होंने भी काफ़ी अपना लर्न भी किया है और उसको बढ़ाया भी है वक्त के साथ। ये नहीं है कि वो जो पहली 1982 वेव जहाँ पर थी या फेमिनिस्ट मूवमेंट थी वो वहीं पर जो है वो खड़ी रही है। उनके भी अभी रूट्स जो हैं आहिस्ता आहिस्ता बढ़ी हैं। जो एक बहुत जो डिवाइड था रूरल और अर्बन का, उस वो काफ़ी हद तक अब कम होता हुआ हमें नज़र आ रहा है। इश्यूज़ पर जिस तरह से बात उठ रही है या फिर सोशल मीडिया में मीडिया में जिस तरह चीज़ें हो रही हैं, तो ये जो एक वाइडर गैप था वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ख़त्म हो रहा है। और और दूसरी तरफ भी है एक रियलाइजेशन कि जो मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी जैसे जो नारे हैं या जो इश्यूज़ हैं वो अब आहिस्ता आहिस्ता इसकी एक्सेप्टेंस या उसकी रियलाइजेशन है कि these are real issues, ये नहीं है कि ये नहीं है। मिसाल के तौर पर अनपेड वर्क की जो बात है ख़वातीन की, जो घरों में काम करती हैं और मर्द जो हैं वो हिस्सेदार नहीं है उसमें, उस पर बातचीत हो रही है, बहुत सारे और इश्यूज़ पर हो रही है। एक जो बहुत इंटरनेशनली भी ये डिबेट में हमेशा बात आती है Feminism के हवाले से भी, और जो लोग जेंडर एंड डेवलपमेंट पे काम करते हैं वो इस बात पर आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं कि जी जब तक मर्दों के रवैयों में तब्दीली नहीं आती या मर्दों की सोच में तब्दीली नहीं आती तब तक जो है जो औरत की आज़ादी का सवाल है वो इतना ज़्यादा जो है उसका असर नहीं होगा, क्योंकि somehow they live together, they are decision maker still जो है उनका काफ़ी पोर्शन जो है डिसीशंस का वो उनकी तरफ भी है। तो आप कैसे समझते हैं कि सिंधियानी तहरीक का जो जो कल्चर था या सिंधियानी तहरीक का जो काम था आ, उसने मर्दों को भी इन्फ्लुएंस किया या नहीं किया, या सिर्फ मर्दों ने इन्फ्लुएंस ये किया कि जी उनको पार्टीज़ में ले आए और फिर ट्रेनिंग हुई, इनकलाब की हुई, ये हुई, या मर्दों के रवैयों में भी कोई तब्दीली आप, क्योंकि आपने मर्दों के साथ भी इंटरव्यूज़ किए हैं and you have been part of it as well, तो क्या देखते हैं मर्दों की शमूलियत औरतों के आज़ादी के हवाले से, सिर्फ इनकलाबी आज़ादी नहीं?
जी जी ji. देखिए मैम, उसमें एक चीज़ ये है कि जिस एरिया में जहाँ जहाँ पे काम है संधियानी तरीका, उस एरिया को हम मतलब इस्लामाबाद, लाहौर और कराची के एटमॉस्फेयर से तो ज़ाहिर बात है कंपेयर करना मुश्किल है। ठीक है कि वहाँ पे रूरल एरियाज़ में जब तक मर्द नहीं चाहता, ठीक है, तो ज़ाहिर बात है कि वो ख़वातीन बाहर आना, उनका पढ़ना लिखना, काम करना, वो बहुत ज़्यादा मसाइल है। तो सबसे पहले तो यही है कि वो मर्द कन्विंस हो, ठीक है, कि ये चीज़ भी हमें करनी चाहिए और ये भी इंसान है, बराबर के इंसान है, ठीक है, उनको भी बाहर लाना चाहिए। तो ये सबसे पहले तो इस सेंस में हुआ, वही पहले वाली बात कि जब लोग अवामी तहरीक में शामिल हुए, मतलब मैं एक शख्स है, मैंने उनका किताब में ज़िक्र नहीं किया लेकिन वैसे मैं उनसे मिला, बात हुई मेरी, ठीक है, उन्होंने एक ऑटोबायोग्राफी भी लिखी है। वो अपनी बीवी को कारी करके मार चुके थे, ठीक है, और उनका ताल्लुक जैकबाबाद डिस्ट्रिक्ट से है। एक को मार चुके थे, दूसरी शादी की उन्होंने, दूसरी शादी के बाद भी उनको शक हुआ कि ये भी गड़बड़ है यहाँ पे, ठीक है। तो उस दौरान ये अवामी तहरीक के कुछ दोस्त थे जो अपने तंजीमी दौरे पे गए जैकबाबाद, वो बेसिकली ठुल तालुका है, वहाँ से उनका ताल्लुक है। तो जब उनसे उनकी मुलाकात हुई और डिस्कशन हुई सारा कुछ, काफ़ी अरसे के बाद उनको थोड़ी बात समझने आने लगी और उसके बाद उन्होंने वो पार्टी ज्वाइन की। पार्टी ज्वाइन करने के बाद उनको समझ आई कि मैंने कितनी बड़ी गलती की, और ये उन्होंने ऑटोबायोग्राफी सिंधी में लिखी है जिसमें उन्होंने मेंशन किया है कि मेरे साथ ये हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद मतलब वो इस हद तक असर हुआ उसका कि उनकी जो बेटियां थी, एक बेटी तो उनकी जो वो आगे चल के एक नर्स बनी कराची में और सारा कुछ था। तो अब एक पूरा सिलसिला चल पड़ा कि बच्चियों को पढ़ाना है, वो भी बराबर की हैं, ये वो सारा कुछ इस तरह।
और इसी तरह का एक कैरेक्टर है बड़ा उसी शहर से, मोहम्मद नवाज़ कन्नानी, जो कि आपको पता है 2007 में 12 मई का जो वाक़या हुआ था चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के टाइम पे वो शहीद हुए। तो उस एरिया के अंदर है मतलब आनर किलिंग एक मामूली सी बात होती थी, ठीक है, कि अगर आपने किसी को कत्ल कर दिया तो लोग आके आपको अप्रिशिएट करते थे कि ज़बरदस्त किया आप, आपने काम किया, क्योंकि एटलीस्ट आप गैरतमंद मर्द हैं। तो वहाँ पे इस इस तरह के लोग जो ये पार्टी में आए और उन्होंने वहाँ का पूरा नक्शा चेंज कर दिया, ठीक है, कि उस शख्स ने वहाँ पे चैलेंज किया, अपनी बेटी को शाह अब्दुल लतीफ़ यूनिवर्सिटी खैरपुर भेजा और उनको पता नहीं क्या क्या कहा गया कि ये हॉस्टल में रहेगी, ये होगा वो होगा, उन्होंने किसी की परवाह नहीं की कि भाई यही होगा। आज उनकी बेटियां हैं वो सारी जॉब वगैरह कर रही हैं। तो पूरे इलाके के अंदर ये एक एटमॉस्फेयर चेंज हुआ कि लोगों ने फिर उसी तरह से काम करना शुरू कर दिया, उनको पढ़ाना ये सारा कुछ था। तो इस मतलब माहौल के अंदर है ये तो फ़ौरन से मुश्किल है कि मर्द जो है वो बैक फुट पे चले जाएंगे और औरतों को कहेंगे कि आप लीड करें, हम आपके पीछे हैं। वो तो ज़ाहिर बात है कि बहुत मुश्किल चीज़ है। लेकिन जो लीडरशिप कैडर की हम बात करें तो उसके अंदर हमें ये चीज़ ज़रूर नज़र आती है सिंधियानी तहरीक में कि एटलीस्ट मतलब बराबरी वाला जो एलिमेंट है कि मसलन एक बड़ा मशहूर किस्सा है, वो इस किताब के अंदर भी मैंने मेंशन किया है कि कहीं पार्टी का इजलास हो रहा है और पार्टी के इजलास के अंदर जो खाने पीने का जो इंतज़ाम है वो संभालना है, तो उसके अंदर पलियो साहब खड़े हैं तो वो कोई मतलब देग वगैरह धो रहे हैं, पता नहीं क्या बर्तन धो रहे हैं, फाजिल राव सब्ज़ी काट रहे हैं, ठीक है, तो वो कोई तीसरे उनके थे आलम शाह साहब, वो भी इसी तरह कोई चावल साफ़ कर रहे हैं, ठीक है, और जो उनकी ख़वातीन हैं वो बच्चों के साथ हैं अपने हिसाब से वो जो बैठ के मीटिंग्स वगैरह कर रही हैं। तो ये ट्रेंड चेंज हुआ और साथ में ये भी चेंज हुआ कि जो बच्चे की परवरिश है ये सिर्फ माँ का काम नहीं है, ठीक है, तो ख़ुद उन्होंने भी एक किरदार अदा करना शुरू कर दिया कि ये इस तरह होगा। लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगा, ठीक है, वो डिकेड्स हम कह सकते हैं कि वो लगे, क्योंकि फ़ौरन से वो तब्दीली ज़ाहिर बात नहीं आती। लेकिन उसमें आ, हम ये कह सकते हैं कि वो शाना बशाना तो वो साथ चलते रहे हैं, लेकिन उसमें आपको कोई डोमिनेंट रोल मैं नहीं समझता कि कोई वुमेन का हो, क्योंकि उसकी एक सबसे बड़ी मिसाल है कि आज तक अवामी तहरीक की जो सदर है वो कोई औरत नहीं बनी है, ठीक है। सिंधियानी तहरीक तो चले एक फ्रंट के तौर पर वो तो बनी है, लेकिन अवामी तहरीक के हवाले से तो ये ओवरऑल हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर ये मसाइल रहे हैं, तो ये है। लेकिन उसके साथ साथ ये ज़रूर उनको क्रेडिट जाता है कि आपने जिन जिन इलाकों में जाके ऐसे ऐसे जो मतलब हम कहें कि सोशल ईविल्स थे उनको जाके आपने वहाँ पे चैलेंज किया है, ठीक है, तो वो एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का है कि आपने एटलीस्ट उन औरतों को उनका मकाम दिलाने के हिसाब से आपने कोशिश की है कि वो उस लेवल पे आएँ। तो वो कोई ज़्यादा उनकी तादाद बेशक ना हो, लेकिन क्योंकि एक रेवोल्यूशन के तौर पर हम नहीं देखते उसको कि एक, एक बड़ा कोई रेवोल्यूशन हो, कोई पूरा सिंध तब्दील हो गया हो, लेकिन आज भी अगर हम थोड़ा सा सर्वे करें, डेटा वगैरह लें, जो ख़वातीन काम कर रही हैं डिफरेंट जगहों पे, तो उसके अंदर आपको एक बड़ी कंट्रीब्यूशन सिंधियानी तहरीक की नज़र आएगी। ठीक है, आपका भी वहाँ से ताल्लुक़ रहा है, आपको पता होगा बहुत सारी और ख़वातीन होंगी जिनको आप जानती हैं, इस्लामाबाद में इधर उधर हम मिलते हैं, तो कोई सिंधी स्टूडेंट गर्ल्स तहरीक जो थी एस जी एस टी सिंधियानी तहरीक का एक फ्रंट, उसके अंदर रही, कोई किधर से कोई किधर से, तो एक पूरा उसके अंदर हम कह सकते हैं कि एक ज़बरदस्त किस्म का पॉलिटिकल हवाले से, सोशल हवाले से ये काम हुआ है जिसके तहत जो है आई। तो बाकी ये थोड़ा टाइम लगेगा कि ख़वातीन से मर्द सीखेंगे कुछ जो है उस हिसाब से, तो वो आने वाले वक्त में शायद।
हम्म, इस वक्त संधियानी तहरीक जो है मेरे ख़्याल में उससे तीन और तंजीमें बन चुकी हैं सिंधियानी तहरीक से, which is okay, मतलब वो तीनों काम कर रही हैं अपने अपने तौर पर, जैसे पार्टियों के अंदर जो है वो ग्रुप बंदी होती है वहाँ भी हुई है, लेकिन तीन सिंधियानी तहरीक की से निकली हुए तंजीमें अभी भी काम कर रही हैं। एक सिंधी औरत तंजीम है, एक सिंधियानी तहरीक है, एक दूसरी सिंधियानी तहरीक है जो कौमी अवामी तहरीक के साथ जो है वो मिलके काम कर रहे हैं। तो इस वक्त क्या समझते हैं कि सिंधियानी तहरीक जो सिंध के अंदर जो पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं, पुरानी हिस्ट्री हमें बहुत अच्छी नज़र आ रही है, बहुत अच्छा काम किया है, कहाँ देख रहे हैं सिंधियानी तहरीक को आप पॉलिटिकली?
मैम ये डिवीज़न बिल्कुल आपने जिस तरह कहा कि तीन हिस्सों में तकसीम हो गई, लेकिन इस डिवीज़न का ओवरऑल अवामी तहरीक को नुकसान हुआ है, लेकिन सिंधियानी तहरीक में जितना मतलब मैंने देखा है, जो लोगों से मिलना जुलना, इंटरव्यूज़ वगैरह करना, तो वो जो क़यादत थी, वो जो कैडर था जो सबसे ज़्यादा मतलब एक फोर फ्रंट पे था, तो वो अभी भी उसी रसूल बख्श पलीजो की जो अवामी तहरीक है बेसिकली उनके साथ ही हमें नज़र आता है। हाँ, कुछ हम पॉकेट्स की शक्ल में हम कह सकते हैं कि मतलब सिंधी औरत तंजीम बनी, कुछ लोग उधर चले गए, कुछ कौमी अवामी तहरीक अयाज़ पलीजो की पार्टी है, कुछ लोग उधर हैं। जो माजी में किरदार था पॉलिटिकल हवाले से वो आज नहीं है, उससे कम है। लेकिन ये भी नहीं है कि कोई तंजीम बैठ गई हो, बिल्कुल काम ना करती हो, ठीक है। तो उस हिसाब से भी मतलब रिसेंट हिस्ट्री में उन्होंने कुछ ऐसे ऐसे ही तारीख चलाई हैं जिसमें एक आइलैंड का इशू था, जो ये आइलैंड्स वफाक को दे रहे थे, तो उसके ख़िलाफ़ एक मूवमेंट उठी बलोचिस्तान और सिंध से, तो उसमें जो सबसे एक बड़ी अहम रैली थी कराची के अंदर वो सिंधियानी तहरीक ने निकाली, और कुछ अरसे के बाद फिर वो वफाक को वापस लेना पड़ा फ़ैसला। उसमें और भी तंजीमें थी डिफरेंट, जितनी भी सिंध की हैं वो सारी थी, लेकिन एक होता है कि आप फोर फ्रंट पे आके किस तरह की जो है वो सियासत कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। इवन अभी करंटली जो सिचुएशन है सिंध के अंदर फ्लड के बाद, तो उसमें भी आ, कई दिनों से मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया के अंदर हमें नज़र आता है कि जो आपको पता है कि ख़वातीन के इस टाइम में सबसे ज़्यादा इश्यूज़ होते हैं।
कि जिस तरह उनकी डिस्प्लेसमेंट होती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा उनके जो है ना वो इश्यूज़ हैं, तो उनको एड्रेस करने के हवाले से भी अगर इस तरह की तंजीमें हैं तो ज़ाहिर बात है उनका एक अहम रोल होता है। और उस हवाले से हमें नज़र आता है कि उनकी टीम्स बनी हुई हैं सिंधियानी तरीके, स्पेशली जो नौजवान उनकी लड़कियां हैं एस जी एस टी की, वो डिफरेंट कैंप्स पे जा रही हैं। ना सिर्फ ये कि उनको राशन वगैरह देना, लेकिन उनके जो मसाइल हैं उनको थोड़ा सुनना और अपने हिसाब से कोशिश करना कि उनको जो है हल करना, तो वो भी हमें नज़र आ रहा है। लेकिन पॉलिटिकली वो एक्टिव जो हम रोल कहें कि माजी में जो था वो सिर्फ सिंधियानी तहरीक का मसला नहीं है। अभी अगर सिंध की पूरी सियासत को अगर आप देखें तो आपको नज़र आएगा कि ज़ाहिर बात है ये एक वक्त आता है कि कोई ऐसा इंसिडेंस हो गया, कोई एक बड़ी मूवमेंट उठी, तो उसके अंदर एक आपका रोल होता है। अब एम आर डी जैसा माहौल ज़ाहिर बात है आज नहीं है, आज के जो इस दौर के मसाइल हैं वो कुछ और हैं, तो उसके तहत ये किसी हद तक जो है हम कह सकते हैं। दूसरी बात ये कि जो पार्टी अवामी तहरीक जिसका ये फ्रंट है, तो उसकी जो वो लीडरशिप है, तो ज़ाहिर बात है जब उसके चले जाने के बाद भी काफ़ी अरसे तक वो गैप रहता है कि मतलब फाजिल साहब के जाने के बाद पलियो साहब थे जिन्होंने उस चीज़ को जो है वो आगे लेकर चले लेगेसी को, लेकिन अब पलियो साहब के जाने के बाद वो खुद जो अवामी तहरीक है एज अ पार्टी, वो हमें उस तरह से एक्टिव नज़र नहीं आ रही। तो ये तो संध्या तहरीक उसका एक फ्रंट है, तो ये तो ज़ाहिर बात है कि जब पार्टी एक्टिव होगी पूरी तो ही हम उसको देखेंगे कि आप जो है उस किस हद तक देख सकते हैं। तो वो एक सियासत के अंदर हमें एक बड़ा गैप नज़र आ रहा है, ठीक है। हालांकि वो काम कर रहे हैं सिंध एक्शन कमेटी के अंदर, दूसरे जो भी हैं फ्रंट डिफरेंट उसके हवाले से उनका काम है, आ, लेकिन ये जायज़ बात है कि उस लेवल तक का जो काम था वो नहीं हो रहा, और होपफुली कि उस हवाले से वो रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं, और उसमें कितना काम टाइम लगता है, क्या होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो अभी करंट सिनेरियो में।
ब्रीफली, क्योंकि फिर हम ओपन करेंगे फोरम सवालों के लिए, डिस्कशन के लिए। आपका कोई इरादा है इस किताब को उर्दू या अंग्रेज़ी में तर्जुमा करने का, या इसका शॉर्ट वर्जन जो है, ज़रूरी नहीं कि पूरी की पूरी किताब, कोई शॉर्ट वर्जन जो हमारे Pakistan, क्योंकि जैसे पहले कहा कि डॉक्यूमेंटेशन की इतनी कमी है, सिंधियानी तहरीक को लोग पढ़ नहीं सकते, जिनकी मेमोरी में है वो है, ख़त्म हो जाएगी मेमोरी हमारी, अब जा रहे हैं हम, <laughs> तो इसीलिए इसका ट्रांसलेशन जो है वो कोई इरादा?
जी मैम, इरादा है। अभी मैंने मतलब फ़ौरन से कोई काम स्टार्ट नहीं किया <clears throat> क्योंकि ऑलरेडी एक और प्रोजेक्ट है, वो पलियो साहब पे की किताब लिख रहा हूँ इसमें उर्दू में, तो मेरा इरादा है कि उसके बाद मैं कोशिश करूँगा, और इसमें फ़र्दर मुझे और भी कुछ काम करना है, कुछ इंटरव्यूज़ जो उस टाइम रह गए हैं जो मुझे लगा कि वो थोड़ा सा गैप है उसके अंदर, या मुझे जो फीडबैक मिला है, क्योंकि ये किताब पब्लिश हुई है पिछले साल नवंबर महीने में ना, तो उसके बाद काफ़ी इसकी कॉपीज़ चली हैं और लोगों का फीडबैक आ रहा है, तो उस सबको भी मैं देख रहा हूँ। तो मेरा इरादा है कि इसको थोड़ा फर्दर भी एक्सटेंड करके जो और चीज़ें हैं वो मिला के, तो उसके बाद उर्दू या इंग्लिश में इसको लाया जाए। तो इरादा तो है और नेक इरादा है, होपफुली कि जो है ना बहुत जल्द इस पर काम स्टार्ट करने की कोशिश करूँगा।
मेरा ये है कि ख़ुद मैं करूँ बजाय कि किसी और को, कि मेरा ये होगा कि एटलीस्ट कुछ और भी चीज़ें मिला के उस तरह से जो है वो होगा। तो ये सही बात है क्योंकि ये डॉक्यूमेंटेशन के हवाले से मैंने जिस तरह पहले भी कहा कि ये सिंधी लैंग्वेज के अंदर भी ये नई चीज़ है। एक तो सिंधी में Feminism पे तो बिल्कुल भी आपको नहीं मिलेगा मवाद। सिंधियानी तहरीक पे भी वो मैगज़ीन्स की शक्ल में हमें मिलता था जो अवामी तहरीक के अपने मैगज़ीन्स हो, कुछ अरसे के लिए सिंधियानी तहरीक का भी मैगज़ीन था लेकिन वो थोड़े टाइम था, वो उसके बाद बंद हो गया। तो उसके अंदर लेकिन इसके अलावा आपको नहीं मिलता। तो मेरी ये ख़ुद ख्वाहिश है कि, और इवन ऐसा था कि मैंने काफ़ी जगहों पे जब रिसर्च कर रहा था तो कुछ ऐसी ऐसी फेमिनिस्ट ख़वातीन जिनका बड़ा बड़ा नाम भी है, उन्होंने बड़े काम भी किए हैं इस हवाले से, तो कोई आधा सफ़ा कहीं कहीं मुझे मिल रहा था पूरी किताब के अंदर जो सिंधियानी तहरीक की बात थी, और उस पर कई लोगों से मेरी बात भी हुई। हालांकि उनका फिर वो जायज़ गिला भी था कि उन्होंने कहा कि देखें जब कोई चीज़ हमारे पास मौजूद ही नहीं है, ठीक है, तो हम क्या करें, अगर थोड़ा सा मवाद मिलता है तो वो भी सिंधी में है, तो सिंधी हमें पढ़नी नहीं आती तो हम क्या करें। तो उस हिसाब से मेरी ये कोशिश है कि एटलीस्ट इसको हम जो है वो उर्दू और इंग्लिश में लेकर आएँ ताकि फर्दर जो वाइडर ऑडियंस है उन तक ये एक मैसेज आए, उनको पता चले कि बेसिकली ये एक बड़ी तंजीम थी जो हमसे मतलब ओझल रही है हमारी नज़रों से, ताकि उसको हम सामने लाएँ।
सही, thank you so much Qasim साहब। अभी सवाल और जवाबात और डिस्कशन हमारा आठ बज के पाँच मिनट हुए हैं, मेरे ख्याल में सही है टाइम, साढ़े आठ बजे तक है हमारे पास टाइम। तो
जैसे मैडम ने कहा कि काफ़ी एक मिस इंटरप्रेटेड कॉन्सेप्ट है ये, तो आपकी तो माशाल्लाह से जो है ना काफ़ी लोगों से इवन एजुकेटेड एलीट से भी इस पर बात हुई होगी और जो निचला तबका है जो अनएजुकेटेड है उनसे बात की होगी। आप मेरा क्वेश्चन ये है कि जो अनएजुकेटेड लोग हैं, जो रिजिड टू this concept है, उनके लिए कोई सिंपलिस्टिक वर्जन है, मतलब कोई स्टार्टिंग पॉइंट है जिससे कम अज़ कम वो बात स्टार्ट की जा सके?
जी बिल्कुल, असल में जो सिंधी ऑडियंस है उनके लिए तो मौजूद है इस किताब के अंदर, क्योंकि इसका जो पहला चैप्टर है वो है ही Feminism के ऊपर। और मेरी यही कोशिश थी कि ये जो मिसकंसेप्शंस बनी हुई हैं Feminism के हवाले से, एटलीस्ट उनको थोड़ा सा हम दूर करने की कोशिश करें। सिंपल सी डेफिनेशन वही है जिस तरह मैंने कहा कि अगर आप कोई भी डिक्शनरी उठा के देखते हैं, आप मतलब आइडियोलॉजिकल ओरिएंटेशन में ना जाएं आगे, अगर थोड़ा सा देखें उसमें सिंपल यही है कि सारे जितने भी जेंडर्स हैं, ठीक है, आप उनको उनकी इक्वलिटी की बात करें, बराबरी की बात कर रहे हैं, वो पॉलिटिकल हो, सोशल हो, इकोनॉमिक हो, ठीक है, तो उसके अंदर कोई ना तो एलिटिज़म की बात आती है, ना कोई फ़हाशी की बात आती है, ना कुछ और है, ठीक है। ये आप आपने एक माइंड में अपनी चीज़ें वो बनाई, वो अलग चीज़ है जो मतलब लोग इस तरह सोचते हैं, तो उसके अंदर तो कोई भी हमें जो है वो ख़राबी नज़र नहीं आती। हाँ ये ज़रूर है कि फिर हमें कॉन्सेप्ट्स के हिसाब से कुछ मतलब हम कह सकते हैं कि डिफरेंसेस मिलते हैं।
कि जब वो मार्क्सिस्ट Feminism की बात होगी तो ज़ाहिर बात है वो क्लास स्ट्रगल को ज़्यादा फोकस करेंगे। अगर लिबरल उसकी Feminism की बात होगी तो वो इस्लाहात की बात करते हैं ज़्यादातर, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में इस्लाहात करें, ये करें, वो निज़ाम की तब्दीली की बात नहीं है।
कासिम, मैं थोड़ा सा बीच में आपको रोकूंगी, सॉरी, क्योंकि आपको काफ़ी और लोगों को भी शामिल करना है, सवालों के जवाब देने, तो हम इसमें नहीं पढ़ते कि Feminism है क्या इस वक्त।
जी जी जी
वो उनका सवाल ये है कि क्या ऐसी कोई किताबें, ऐसा कोई मवाद मौजूद है जहाँ से हम शुरू कर सकें?
क्वेश्चन था कि सिंपलिस्टिक वर्जन के मतलब जो लोग किताबें नहीं पढ़ सकते उनको कैसे समझाया जाए?
हाँ हाँ, ठीक, मेरे ख्याल में आप डेफिनेशन दे चुके हैं फिर।
उनको जी मैं वही का उनको समझाने समझाने का यही है।
<laughs> हाँ, डेफिनेशन इन्होंने बता दी है, जो भी लोग, हाँ हाँ
हाँ, मर्द हो, औरत हो, ट्रांसजेंडर हो, सब बराबर हैं, बराबर के शहरी हैं, बराबर के इंसान हैं।
हाँ हाँ हाँ, सही।
Feminism यही कहता है बड़े सिंपलिस्टिक वर्ड्स में।
सर मेरे तकरीबन तीन क्वेश्चन है। मुस्लिम हुसैन मेरा नाम है। सॉरी सर, आपसे माज़रत चाहता हूँ सर आपका टाइम लिए। सर एक क्वेश्चन ये है कि सिंधियानी तहरीक को हम देखते हैं तो उसमें औरतों का किरदार तो जिस तरह अपने Feminism पे ही सारा कुछ है, तो एक जो हम बड़ा चैप्टर सिंधियानी तहरीक से, मुझे तो इस चीज़ का शायद आपको ज़्यादा पता हो, बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से कि बेनज़ीर भुट्टो जिस वक्त थी तो उस वक्त सिंधियानी तहरीक को क्या उस तरह की मोटिवेशन मिली या ना मिली। दूसरी बात ये है सर कि हॉनर किलिंग है या कोई सोशल इश्यूज़ हैं हमारे, ये तो तकरीबन Pakistan में हर जगह पे है, तो इसको किस तरह ओवरकम सिंधियानी तहरीक ने किया, या अभी तक इस तरह ये जो अभी तक ये जो हॉनर किलिंग हो रही है, दूसरी जो इश्यूज़ हैं वो अभी तक हैं, तो इसको ओवरकम करने में सिंधियानी तहरीक का क्या किरदार था? ओवरऑल तो आपने पेश कर दिया, लेकिन जो डोमेस्टिक हमारी डोमेस्टिक वायलेंस है या दूसरी कोई इश्यूज़ हैं तो उसको ओवरकम करने के लिए हम भी ये चाहते हैं कि हम अगर फॉर एग्ज़ाम्पल इस तरह की कोई तहरीक आगे Feminism की चलाना चाहें तो उसके लिए क्या क्या चीज़ें हमें करनी चाहिए। और सर तीसरे जो क्वेश्चन था, <laughs>
मैं भूल ना जाऊं इतने क्वेश्चंस करें।
मैं लिख रही हूँ आप का।
चलो
हाँ
जी
हाँ, तीसरा क्वेश्चन ये है कि जिस तरह मैम ने भी आपसे ये सवाल किया कि मैं चूँकि पश्तो स्पीकर हूँ तो मैं ये चाहता हूँ कि इसको पश्तो स्पीक पश्तो लैंग्वेज में भी किसी तरह <laughs>
चलें, आपकी डिमांड बढ़ गई किताब की।
इसको ट्रांसलेट कर ले। उसकी वजह यह है कि बिल्कुल जो मैंने जो इसकी डिटेल पढ़ी, ये जो कल मैंने जो पोस्ट पढ़ा है उसमें तमाम वही इश्यूज़ हैं जो वहाँ पे जो आपने इसमें तकरीबन अभी जो आपने मेंशन किए हैं, वही इश्यूज़ हमारे के पी के में भी हैं और बहुत एक्सट्रीम लेवल तक हैं।
जी
फॉर एग्ज़ाम्पल आप तो फॉर एग्ज़ाम्पल मैं अगर रिश्ता मांगने जाऊँ तो मैं औरत की शक्ल तक नहीं देख सकता कि तो यहाँ तक इश्यूज़ हैं। तो अब यूँ समझे कि अगर आपने शादी करनी है तो आपकी लॉटरी निकल आती है, भले वो किसी तरह भी हो, आपने उसको कबूल करना होता है। तो ये मेरे कुछ क्वेश्चन है।
आपने कबूल करना होता है या उन्होंने कबूल?
दोनों ने कबूल करना होता है बस।
हाँ।
ये फीमेल के हवाले से भी है, मेल के हवाले से भी है, दोनों की तरफ से ये इश्यूज़ हैं।
चलें जी, थैंक यू. अब इसमें जो सबसे पहले आपका क्वेश्चन है,
कासिम, मैं फिर भी आपको कहूँगी थोड़ा ब्रीफ रहिएगा, आप जवाब देने वाला ब्रीफ रहे।
जी जी जी, तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का जिस हद तक आपने सवाल किया है, तो देखें, एक तो वो है कि बेसिकली सिंध के अंदर पॉलिटिकल अलायंसेस रहे हैं, ठीक है, तो उसके अंदर अवामी तहरीक, जिस तरह मैंने पहले कहा कि एम आर डी मूवमेंट के अंदर अगर जो सिंधियानी तहरीक की ख़वातीन फोर फ्रंट पे हैं वो भी स्ट्रगल कर रही हैं, तो उसी तरह बेनज़ीर भुट्टो भी नज़रबंद हैं, ठीक है, बेगम नुसरत भुट्टो उनकी वालदा वो भी नज़रबंद है, तो वो चीज़ है। लेकिन एक मोटिवेशन की जो बात है ना, बेसिकली वो आ जाता है कि आप बेनज़ीर भुट्टो के अगर वही क्लास के हवाले से चले जाएं तो डेफिनेटली वो फिर आता है कि उस एलिट क्लास, और दूसरा ये कि एक पार्टी की लीडरशिप को संभालना है कि भुट्टो के बाद कौन होंगे जो उसको संभालेंगे, तो उस हवाले से कोई सिंधियानी तहरीक का डायरेक्ट कोई कनेक्शन बेनज़ीर भुट्टो से नहीं है। हाँ, ये है कि कुछ इस तरह के लॉन्ग मार्चेस वगैरह हुई, उनमें बेनज़ीर भुट्टो आती थी, सिंधियानी तहरीक अवामी तहरीक के साथ जुड़ के जो ना वो लॉन्ग मार्चेस में चले हैं, उसमें स्पेशली कालाबाग डैम का इशू या डिफरेंट इस तरह के, तो वो इस तरह के जो ना वो इशू हमें नज़र आते हैं। और दूसरा क्वेश्चन क्या था
आ, सही कहा। <laughs> दूसरा जो था वो ये था कि जो ऑनर किलिंग हर जगह पर है, तो क्या करना चाहिए उसके लिए, कौन सी स्ट्रेटजीज या डोमेस्टिक वायलेंस?
वो अगर मैं पाक जी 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 अब ऑनर किलिंग के हवाले से एक चीज़ जिस तरह मैंने आपको पहले बताया कि जिन जिन एरियाज़ में ऑनर किलिंग होती थी, सिंधियानी तहरीक का ज़्यादातर फोकस उधर ही था, और वो फोकस इस तरह के साथ से था कि मसलन एक तो उन्होंने डेटा कलेक्ट करना शुरू कर दिया, ठीक है, और उस पर पूरी रिपोर्ट्स हैं जो पब्लिश रिपोर्ट्स हैं उनके अपने मैगज़ीन्स में भी और डिफरेंट अखबारात वगैरह में भी कि ये ये हो रहा है, ये ये चीज़ें। दूसरा इंटरनेशनल और नेशनल फोरम्स पे उन चीज़ों को उठाना, मसलन लाहौर के अंदर डिफरेंट सेमिनार्स हुए हैं, कॉन्फ्रेंसेज हुए हैं, तो उसमें सिंधियानी तहरीक के एक औरत तंजीम के तहत वो गई है और वहाँ के सिंध के जो है वो इशूज़ उन्होंने हाईलाइट किए हैं। मुंबई में इंडिया के अंदर कॉन्फ्रेंस हुई, सिंधियानी तहरीक वहाँ गई और वहाँ पे जाके जो सिंध के अंदर इशूज़ हैं, आनर किलिंग सबसे ज़्यादा था जो एक अहम इशू है, उसको हाईलाइट किया। Even Russia, former Soviet Union, ये गोरबाचोव जिनकी अभी डेथ हुई है, इनकी मौजूदगी में गोरबाचोव और उनकी वाइफ वो बैठी हुई हैं, दोनों बैठे हुए हैं। वहाँ पे एक इंटरनेशनल लेवल की कॉन्फ्रेंस थी वुमन की, उसमें सिंधियानी तहरीक की सदर वो वहाँ पे तकरीर की है उन्होंने, और वो तकरीर मैंने तकरीबन जो इसके अंदर किताब के अंदर मौजूद है कि जो जो उन्होंने वहाँ पे बोला हुआ है, तो वहाँ पे भी इस केस को हाईलाइट किया है। लेकिन ये है इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर।
लोकल लेवल पे इसी तरह का है कि आप उन इलाकों में जाएं, लोगों को एजुकेट करें, उनको समझाएं कि बेसिकली ये चीज़ गलत है। दारुल अमान में जाएं, उन औरतों से पूछें कि आपके क्या क्या मसाइल हैं। इवन कई ऐसी ख़वातीन जो मतलब भाग निकली हैं, जिनको पता है कि अब कारी होकर हम मर रही हैं, भाग निकली हैं, उनको प्रोटेक्शन देना, ठीक है, इस तरह। और सबसे ज़्यादा Education के हवाले से कि बेसिकली लोगों को बताया जाए कि भाई ये गलत कर रहे हैं और बराबरी की बात है कि औरत और मर्द जो बराबर है, तो उस सेंस में उन्होंने जो वो काम किया है। तीसरी बात ये पश्तो वाली, तो वो अगर उर्दू इंग्लिश में ट्रांसलेशन हो जाए और आप पश्तो में करें तो ये ज़बरदस्त होगा। ठीक है।
जी।
माशाअल्लाह आपने बहुत अच्छी गुफ्तगू की और बड़ा अच्छा फ्रूटफुल सेशन रहा। आपने जब बताया कि सेवेंटीज़, एटीज़ और नाइन्टीज़ में सिंधियानी तहरीक ने बहुत काम किया, तो उस तनाज़ुर को देखा जाए और आज के तनाज़ुर को देखा जाए तो क्या वजूहात हैं कि जो ये तहरीक है इतनी लो लेवल पे आ चुकी है कि आज इसका नाम हम भी नहीं सुनते, इवन कि बहुत कम ज़िक्र मिलता है। और दूसरा क्वेश्चन ये है कि हर चीज़ के प्रोज़ एंड कॉन्स होते हैं और एलीट क्लास डोमिनेंस भी रहती है, तो क्या सिंधियानी तहरीक को कभी एज ए टूल इस्तेमाल किया गया है, चाहे पॉलिटिकल टूल हो या सोशल टूल हो, तो ये भी बता दें।
वो टूल किन की तरफ से, पार्टी की तरफ से?
पार्टी की तरफ से हो सकता है या एलीट क्लास की बात कर रहे हैं आप।
चलें, ये पहला जो आपका सवाल है कि बेसिकली उस लेवल की तंजीम या एक तहरीक आज वो नहीं है, तो ये जो हमारी नज़रों से ओझल रही है तहरीक, उसका सबसे बड़ा ये है कि एक तो वो ग्रास रूट लेवल की और उनका काम ज़्यादा रूरल एरियाज़ में रहा है, और हमारा जो मीडिया है उस दौरान, उस टाइम पे तो एटीज़ में इलेक्ट् अपना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उस तरह से नहीं था, प्रिंट मीडिया था, लेकिन कहीं ना कहीं से वो मीडिया के ऊपर भी एक सवालिया निशान आता है कि जो ग्रास रूट लेवल की मूवमेंट्स होती हैं आप उनको ज़्यादा हाईलाइट नहीं करते। ठीक है कि एक अगर है दस पंद्रह हज़ार औरतों का अगर कोई धरना है जैकबाबाद में, कंधकोट में, ठीक है, या किसी रूरल दूसरे एरिया में, उसको या तो आप कवर नहीं करते या कवर करते हैं तो कहीं अंदर कोई छोटी सी खबर आपने दे दी, लेकिन यहाँ पे अगर कोई पंद्रह बीस औरतें यहाँ पे इस्लामाबाद में इकट्ठी हो जाएं तो आप उनको फ्रंट पे हेडलाइन के तौर पर लाते हैं। तो एक तो वो एक जायज़ तनकीद जो जाती है मीडिया के ऊपर, वो हमें उस हवाले से नज़र आती है। अब जो सिंध के लोग हैं उन्होंने सिंधियानी तहरीक के बारे में सुना है, क्योंकि जो सिंधी मीडिया है, ठीक है, और ये मुझे कहने में कोई मतलब कबाहत महसूस नहीं होती कि Sindhi media is more progressive media than media of other languages. वो इस इन चीज़ों को हाईलाइट करते हैं, वहाँ उनको पता है। लेकिन सिंधी क्योंकि ज़ाहिर बात है आप नहीं पढ़ सकते, ठीक है, वाइडर जो है वो ऑडियंस है वो नहीं पढ़ सकते, तो आपको उस लैंग्वेज में लिखा गया जब आपने पढ़ा ही नहीं तो आपको ज़्यादा पता नहीं। और इसका जो मतलब मैं समझता हूँ जो कसूरवार है अगर कोई, तो वो हमारे जैसे लोग हैं, ठीक है, कि जो वहाँ पे बैठे हुए हैं, जो लिख सकते हैं, जो उस चीज़ को हाईलाइट कर सकते हैं, लोगों तक प्रेजेंट कर सकते हैं, लेकिन वो करते नहीं हैं। ठीक है कि जब मैंने स्टार्ट में ही कहा था कि जब ये जर्मनी में बात करें तो वो लोग हैरान हो जाते हैं कि इस तरह की मूवमेंट है और हमें पता ही नहीं है। ठीक है, वो तो जर्मनी है, ये तो आप इस्लामाबाद में बैठ के ये बात करें, और ये ठीक बात है कि उस हिसाब से हमें वाकई ये जितना काम करना चाहिए था हमने।
उस हवाले से नहीं किया। तो ये उसकी जो ना वो स्टार्ट एक पॉइंट है कि आगे जो ना वो जाए। बाकी वही है कि वो एक्टिवनेस वो नहीं है उस हवाले से, वो पहले भी मैंने बताया कि उसके डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, ठीक है, तो उस हिसाब से। लेकिन ये नहीं है कि अगर आप उसके बारे में नहीं जानते तो वो तंजीम बैठ गई है, काम नहीं कर रही, काम कर रही है, लेकिन क्योंकि वो मीडियम जिसमें वो काम आ रहा है नज़र, वो आप मीडियम नहीं जानते, ठीक है, तो जिसके लिए हमें ये ज़रूरत है कि उस मीडियम में हम वो चीज़ लेकर आएँ आगे। तो एक सवाल ये, दूसरा दूसरा भी था
कि एलीट ने या पार्टी ने इस्तेमाल तो नहीं किया।
जी। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये सिंधियानी तहरीक के कोई इलीट क्लास की मूवमेंट शुरू से नहीं रही, ठीक है। वो मैंने जिस तरह कहा कि उनकी जो लीडरशिप है वो बिल्कुल पेजेंट और वर्कर्स घरानों से आती है, ठीक है। और ख़ुद जो अवामी तहरीक जिसका ये फ्रंट है वो भी कोई इलीट क्लास की तंजीम नहीं है, वो लेफ़्ट की तंजीम है, ठीक है। और शुरू से अभी तक जो उसकी लीडरशिप है वो इसी तरह की लीडरशिप है कि वो भी ज़्यादा से ज़्यादा मिडिल क्लास के लोग ही होंगे, ठीक है। तो उसमें उस हिसाब से हमें नहीं होगा कि बड़े लेवल पे तो वो कोई एक्सप्लॉइट करना या इस तरह अपने मफादात के लिए उसको उसको इस्तेमाल करना, ये मतलब मेरी नज़र से कभी नहीं गुजरा। इवन उसने ख़ुद सियासत को ताकत दी है, ठीक है, कि एम आर डी मूवमेंट में जब वो ख़वातीन आती हैं तो उसके बाद वो मूवमेंट और बढ़ती है, कालाबाग डैम हो, दूसरे इशूज़ हों, ठीक है, तो जहाँ जहाँ उनका रोल है तो एक्सप्लॉइट नहीं हुई है कहीं पे भी, इस तरह से हमें कोई चीज़ नज़र नहीं आती। जी सर,
मेरा एक कमेंट है और एक सवाल है। कमेंट तो ये है कि बहुत बहुत मुबारकबाद, आपने ये जो काम किया है, बहुत खुशी होती है कि जब आप जैसा कोई शख्स ऐसा चैलेंज ले और वो तारीख़ हमारी जो कि गुम हो जाती आ, हमारे ज़हनों से, उसको आपने महफूज किया है, तो इसके लिए बहुत बहुत आपको मुबारकबाद और शुक्रिया।
thank you thank you
आ, सवाल मैं ये जानना चाहूँगा कि जो इसका ज़वाल है, जो सिंधी सिंधियानी तहरीक का उन्नीस सौ नब्बे, वही उस साथ साथ चला है, जो लेफ़्ट की तहरीक का ज़वाल है वही सिंधियानी तहरीक का भी ज़वाल है। वैसे तो लेफ़्ट भी किसी ना किसी तरह चलता रहा, सिंधियानी तहरीक भी चलती रही, लेकिन उन्नीस सौ नब्बे के बाद उसमें ज़वाल आया। सवाल मेरा ये है कि उस ज़वाल में ये जो एक इल्ज़ाम लगाया जाता है एन जी ओ सेक्टर पे डीपोलिटिसाइजेशन का, जिसमें मैं ख़ुद भी शामिल हूँ, रेहाना ने भी काम किया है, तो जो कारकुन थे वो सियासत छोड़कर एन जी ओज़ में चले गए और उससे जो कार जो चाहे वो सिंधियानी तहरीक हो या लेफ़्ट की दूसरी तंजीमें हों, उनकी जो बेस थी एक, वो सारी वहाँ से निकल गई। तो क्या आप समझते हैं कि ये इल्ज़ाम दुरुस्त है कि सिंधियानी आपको अपनी तहरीक, अपनी रिसर्च में ये बात लगी कि सिंधियानी तहरीक का भी एक कार्ड, जिन जिनमें से बहुत सारे लोगों को हम पर्सनली भी जानते हैं, सिंधियानी तहरीक की पुरानी ख़वातीन जो कि मुख्तलिफ एन जी ओज़ में चली गई, क्या उसका कोई अमल दखल था इसमें? क्या ये इल्ज़ाम दुरुस्त है कि एन जी ओज़ में जाने से डीपोलिटिसाइजेशन हुई सोसाइटी की और तहरीकों को नुकसान पहुंचा?
सर अब इसमें यह है कि बेसिकली अगर ओवरऑल देखा जाए तो लेफ़्ट के साथ ये हुआ है बिल्कुल कि वो नियो लिबरलिज्म का जो प्रोजेक्ट आया उसके बाद।
जो एक पॉलिटिकल एक्टिविज़म था प्रैक्टिकल, आपने उसको जो है ट्रेनिंग में तब्दील कर दिया। आप बैठ के अब ट्रेनिंग में वुमेन एम्पावरमेंट की बात कर रहे हैं, आप वुमेन एमेंसिपेशन वो कहीं ना कहीं दब गया वो मामला, वो तो हमें नज़र आता है। लेकिन जहाँ तक सिंधियानी तहरीक का ताल्लुक है सर, उसमें बेसिकली वही थोड़ी देर पहले मैंने बात की कि लीडरशिप ज़्यादातर वो उस तरह से पढ़ी लिखी और वो चीज़ें हमें मतलब वो नज़र नहीं आ रही ना। तो एनजीओ सेक्टर ज्वाइन करना ये मेरे ख्याल से ये बात की बात है, ठीक है। इवन नाइन्टीज़ के बाद भी सिंधियानी तहरीक का एक रोल है। इवन मुशर्रफ के टाइम पीरियड में भी बड़ी बड़ी जो मतलब मूवमेंट्स इनके अंदर चली हैं, वो एंटी कालाबाग डैम मूवमेंट हो, इवन जजेस के हवाले से ये जो वकला मूवमेंट थी, उसके अंदर भी सिंधियानी तहरीक का एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का रोल रहा है। लेकिन इसका हम कहें कि वो जो काम किसी हद तक हमें वो ज़वाल की तरफ नज़र आ रहा है, तो वो उसके त, मतलब हवाले से भी डिफरेंट चीज़ें हैं कि एक तरफ वही जो मैडम ने थोड़ी देर पहले कहा कि डिवीज़न हो रही है, ठीक है, और डिवीज़न इस हद तक हो रही है कि मतलब रसूल बख्श पलीजो अपने बेटे को फ़ारिग कर रहे हैं पार्टी से, ठीक है, तो अवामी तहरीक कौमी अवामी तहरीक बना के कुछ लोग इधर गए कुछ लोग उधर बैठे हुए हैं, तो वो होना। और इसमें एक और जो एंगल है ये ओवरऑल अवामी तहरीक के लिए जिसका असर सिंधियानी तहरीक पे भी पड़ा है, वो ये है कि जो पढ़े लिखे लोग थे ज़्यादातर, ठीक है, पढ़ी लिखी क्लास जो अवामी तहरीक मौजूद थी, वो नाइन्टीज़ से ही निकालना और निकलना का अमल शुरू हो गया। कुछ को निकाला गया, कुछ खुद निकल गए और ज़्यादातर वो चले गए। बाद में उन्होंने एक अवामी जमहूरी पार्टी है, जेपी पार्टी बनाई। हालांकि उसका अभी उस हिसाब से कोई ज़्यादा बड़ा रोल नज़र नहीं आता हमें, लेकिन एटलीस्ट उनके अंदर ये पोटेंशियल है कि वो लोग चले गए। तो वो एन जी ओज़ में सर मैं समझता हूँ कि बहुत चंद ख़वातीन हैं, ठीक है, कि हमें कोई ज़्यादा कोई इस हद तक नहीं मिलता कि कोई बड़ी एक लीडरशिप हो जो बड़ी तादाद में वो सारी की सारी चली गई हो उसमें, और उसके बाद वो जो तंजीम का वो काम है वो बैठ गया हो। तो ये नाइन्टीज़ में भी चला रहा है और टू थाउजेंड के पूरे डेकेड में भी चल चलता रहा है। लेकिन ये बाद के मामलात हैं और इसमें स्पेशली अगर थोड़ा सा क्रिटिकल अंदाज में देखना है तो टू थाउजेंड नाइन ऑनवर्ड्स ये ज़वाल जाता है, और वो ज़वाल इसीलिए जाता है कि उस टाइम के बाद जो पॉलिसीज़ थी वो लेफ़्ट से थोड़ा दूर होके वो कहीं और जा रही थी, ठीक है, कि उसी तंजीम के प्लेटफार्म से आप वडेरों के साथ भी बैठ रहे हैं अलायंस में, जो कि एक क्लियर पोजीशन थी आपकी कि देखें हम क्लास स्ट्रगल में भी यकीन रखते हैं और हम नहीं करेंगे ये, तो उसमें आप पगाड़ा को भी अपना लीडर मानते हैं, ठीक है, कि वो भी बैठ जाए, ठीक है, तो उसमें आप लियाकत जतोई, अरबाब गुलाम रहीम, इन जैसे लोग, ठीक है, जो सीएम रहे और उन्होंने क्या क्या किया, उनके साथ भी आप बैठ जाते हैं। तो ये और ये विदिन पार्टी वहाँ से इख्तलाफात शुरू हो गए। और यही टाइम पीरियड है कि बहुत बड़े बड़े आम आम नाम, जामी चांडियो जैसे लोग, बहुत और लोग, वो उस तंजीम से साइड लाइन होते गए।
तो उसका असर ये पड़ा कि ज़ाहिर बात है कि वो जो पढ़ी लिखी है क्लास जो आपकी अवामी तहरीक से जा रही है तो वो ख़वातीन भी जा रही हैं। ये नहीं है कि अगर वो अवामी तहरीक छोड़ के जा रहे हैं तो उनकी ख़वातीन सिंधियानी तहरीक के अंदर बैठी हुई हैं, तो वो भी जा रही हैं। तो उसके ज़रिए ये काफ़ी हद तक जो आइडियोलॉजिकल क्लैश है जिसको हम कहें कि उसके बाद ये काफ़ी हद तक होता है। तो मतलब मेरी रिसर्च के अंदर मुझे ये इतना एनजीओ वाला फैक्टर ज़्यादा नज़र नहीं आता। जी सर।
बहुत ज़बरदस्त डॉक्यूमेंटेशन की है आपने, आपको मुबारक हो। और ये किताब जो है वो डेफिनेटली बहुत पढ़ी जाएगी, अप्रिशिएट की जाएगी। तो मेरा तो एक सिंपल सवाल है कि Feminism का सिंधी में क्या तर्जुमा होगा?
ये बड़ा मुश्किल सवाल किया।
औरत आज़ाद कहते हैं आम तौर
मेरा
वो उर्दू में
पर।
Feminism का सिंधी में क्या तर्जुमा होगा? और दूसरा मेरा ये है कि सिंधियानी तहरीक का जो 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 मेंटोर था या जो क्रिएटर था वो तो रसूल बख्श पलीजो साहब थे।
के पास।
जी।
वो ख़ुद बहुत बड़े पाए के अदीब थे। उन्होंने अफसाने लिखे तो ज़बरदस्त लिखे, तनकीद की तो ज़बरदस्त की, शाह लतीफ़ पर बात करते थे तो लगता था कि इससे कोई ज़्यादा और बात नहीं कर सकता था। और कई मौज़ूओं पर बात की। सिंधियानी तहरीक में वो इंटेलेक्चुअल एलिमेंट जो है, ठीक है, बहुत सारी औरतें जो हैं वो पेजेंट माहौल से थी, रूरल बैकग्राउंड से थी, लेकिन कई स्टूडेंट्स थी, डॉक्टर्स थी, बहुत पढ़ी लिखी लड़कियां भी थीं, ख़वातीन थीं। वो इंटेलेक्चुअल जो कैलिबर है वो उस पर आप क्या बात कर सकें, कुछ बता सकेंगे हमें? उनमें मैंने लिखने वाला लिखने वाली ख़वातीन नहीं बहुत कम देखी है, या मुझे नहीं, I am sorry if I am being ignorant, लेकिन मेरा ख्याल है कि उनमें वो उस लेवल की लिखने वाली नहीं है, उस लेवल की इंटेलेक्चुअल डिस्कशन जो है वो डॉक्यूमेंट नहीं कर रही हैं वो ख़वातीन ख़ुद, कुछ और उनके बिहाफ पर और लोग कर रहे हैं, जैसे आपने किताब लिखी है। तो इसका क्या रीज़न है, जबकि उसका जो क्रिएटर है, उसका जो मेंटोर है, उसका जो जिसने नर्चर किया है, वो इतने बड़ी लेवल का अदीब, दानिश्वर, शायर से Pakistan का, तो ये क्यों गैप है?
इसमें सर एक एक सवाल का
जी।
जी।
जो है मेरा वो ये है कि ये इतना जो बड़ा शऊर था, ज़ाहिर ये सिंधियानी तहरीक जो थी वो एक, एक नज़रिए के तहत एक स्टडी सर्कल्स थे, पढ़ी लिखी थी और बाकायदा एक ज़बरदस्त उस्ताद की जो है ना वो मतलब उसमें रही है, तरबियत में रही है। तो ये जो इतना बड़ा शऊर था, जिस तरह सर ने कहा, वो शऊर मतलब हमें नज़र क्यों नहीं आया बाद में कि वो जो ख़वातीन थी ये सिर्फ वो वहाँ पे हरियाणी तो नहीं थी, वहाँ पे कोई मजदूर या कोल्ही तो नहीं थी, पढ़ी लिखी थी अच्छी खासी, डॉक्टर और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में, मेडिकल कॉलेजेस में। तो वो आगे चलकर उस शऊर को क्या हुआ, वो क्रीम कहाँ चली गई, क्यों मतलब हमें उसका इम्पैक्ट सोसाइटी में नज़र नहीं आ रहा?
सर सबसे जी
सोसाइटी के साथ साथ वो हमें किताबों में, रिसालों में, लिखने में, इंटेलेक्चुअल एक्टिविटीज़ में वो वहाँ भी नज़र नहीं आ रहा है।
सर, पहले तो ये Feminism वाला जो आपने कहा कि इसको सिंधी में क्या कहते हैं, तो इस पे जी इस पे हमने बहुत ख़ुद भी सोचा।
ये तो मैं खुद सोचता रहा हूँ कि इसका क्या सिंधी में तर्जुमा हो जो सबके लिए एक्सेप्टेबल हो।
पहले किसी ने मुझे सजेशन दी जब ये टाइटल पेज बन रहा था कि आप Feminism नहीं, इसका कोई सिंधी में देखें कोई वर्ड हो तो वो रखें और आगे जो है वो सिंधियानी तहरीक की जदोजहद इस तरह करें। तो हमें एक ही वर्ड औरत आज़ाद और वो भी उर्दू है, तो उस हिसाब से फिर लगा कि चलें Feminism ज़्यादा समझ आती है लोगों को।
फेमियाणी कर दें।
<laughs> तो
के बाद
हाँ, फेमियानी और
तो उस उस हवाले से मतलब वाकई हमने सोचा, हमें कोई इस हवाले से कोई वर्ड मिला नहीं, ठीक है। अब फर्दर हम सोचेंगे अगर मिल गया तो जो नेक्स्ट कोई एडिशन वगैरह है तो उस हवाले से। अब ये जो आपका और सर का सवाल है, बिल्कुल जो इंटेलेक्चुअल लेवल है वो गैप हमें नज़र आता है। उसमें एक एलिमेंट वही है जो पहले भी मैंने कहा कि ज़्यादातर अगर हमें कम पढ़ी या अनपढ़ जो मतलब थी ख़वातीन, वो ज़्यादा आगे नज़र आती हैं फोर फ्रंट पे। लेकिन उसके अंदर ज़ाहिर बात है कि एक दूसरा फ्रंट एस जी एस टी, ठीक है, वो भी मौजूद है वहाँ पे सिंधी गर्ल्स स्टूडेंट तहरीक का। तो जब वो स्टूडेंट्स हैं तो वो ज़ाहिर बात है वो यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ी हैं, और इवन मैडम भी जिस तरह वहाँ से उसी कैडर से आई हैं, दूसरी बहुत सारी ख़वातीन ऐसी हैं जो डिफरेंट मतलब डिपार्टमेंट्स में काम कर रही हैं, सारा कुछ है। मतलब लिखने के हिसाब से चंद नाम तो हमें मिल जाते हैं, जिस तरह अदी ज़ाहिदा शेख थी, ठीक है, वो पलियो साहब की वाइफ ही, उनकी मतलब आपको किताबें मिल जाएंगी सिंधी लैंग्वेज में, उन्होंने थोड़ा बहुत सिंधियानी तहरीक पे भी लिखा है, ठीक है, वो भी उसके अंदर आ जाएगा। बाकी जो जितना टाइम सिंधियानी तहरीक का जो मैगज़ीन चलता रहा है तो उसमें एक ट्रेडिशन ये डेवलप हुई कि जो सिंधियानी तहरीक की ख़वातीन हैं वो भी लिखना स्टार्ट करें, और उसमें कुछ को मैंने यहाँ पे शामिल किया है कि उनके जो आर्टिकल्स वगैरह हैं। तो ऐसी ऐसी ख़वातीन हैं जो ज़्यादा पढ़ी लिखी भी हैं, कुछ ऐसी हैं जो बिल्कुल नॉर्मल सी उनको सिंधी पढ़ना लिखना आती है, लेकिन उनका जो इंटेलेक्ट लेवल है, इस किताब के अंदर मैंने वो चीज़ें मेंशन की हैं कि जब वो सिंध की सूरत हाल, सियासी सूरत हाल को जब वो पेश कर रही हैं तो उसका ये सिर्फ नहीं है कि बता रही हैं कि सिंध के अंदर ये है, उसको फिर वो मार्क्सिज्म के साथ भी जोड़ रही हैं, ठीक है, फिर वो इंटरनेशनल लेवल पे क्या हो रहा है उसके साथ भी जोड़ रही हैं। तो वो इंटेलेक्ट लेवल जो हमें नज़र आता है उनकी जो उनको पढ़ते हुए, लेकिन ये है कि वो चंद नाम है, कोई ज़्यादा नहीं है। इवन इस हद तक है कि इसका जो फॉर फॉरवर्ड है इस किताब का, वो भी किसी खातून ने नहीं लिखा, और ये बड़ी मेरे ऊपर तनकीद होती है, ठीक है, कि किताब लिखने वाला भी मर्द, जो फॉरवर्ड लिख रहा है वो भी मर्द।
अब तर्जुमा किसी और से करवाएं।
बस यही मैडम करें तो बेहतर है। तो उस उस हवाले से और ये क्यों हुआ? क्योंकि ज़ाहिर बात है कि अब इस जो करंट लीडरशिप है उसके अंदर इस तरह की कोई हमें इस तरह उस लेवल की खातून नहीं मिल रही थी जो फॉरवर्ड लिखे और इस सारी किताब को पढ़ के वो सारी चीज़ें। तो उसके अंदर जो है ना ये आ, मतलब दो तीन फैक्टर्स हैं। एक जो पहला फैक्टर वो यही है कि जब मैंने जिस तरह कहा कि 2009 ऑनवर्ड जब सिचुएशन इस तरह चली गई कि जो पढ़े लिखे लोग थे जब पार्टी से निकाले गए या निकलना स्टार्ट किया उन्होंने, वो जो पढ़ी लिखी ख़वातीन थी वो भी साइड लाइन होती चली गई। अब मैडम आपको कई नाम बता सकती हैं जो आज पार्टी में नहीं हैं ख़वातीन, जो कि अगर होती तो वो पूरी की पूरी किताबें लिख सकती हैं, सिंधी में सिर्फ नहीं, वो इंग्लिश में लिख सकती हैं, वो उर्दू में लिख सकती हैं, इस लेवल का। लेकिन वो जो एक पढ़ा लिखा कैडर था हमारे पास वो चला गया, ठीक है, और चंद लोग रह गए और ज़्यादा जो नाम है उस हिसाब से नज़र नहीं आता। अब पलियो साहब का विज़न बहुत ज़्यादा था, उन्होंने काम किया, उन्होंने स्टडी स्टडी सर्कल्स किए, सारा कुछ था, ठीक है, कि इनको जो है आगे बढ़ाया जाए, सब कुछ है। लेकिन आज इस दौर में जब हम अभी बैठे हुए हैं तो अभी एस जी एस टी का एक पूरा उनके पास मतलब एक मैकेनिज़्म मौजूद है, उसकी पूरी बॉडी है सिंधी गर्ल्स स्टूडेंट तहरीक की, और उसके अंदर ये है कि अभी सिंध के अखबारात के अंदर वो लड़कियाँ, ठीक है, ये चंद जो ना वो अरसे से हम ये स्पेशली फ्लड वाला सिचुएशन वगैरह इसमें भी नज़र आ रहा है कि वो आगे आ रही हैं, वो बोल भी रही हैं, लिख भी रही हैं, ठीक है, वो इस तरह का एक जो है वो ट्रेंड वगैरह चल रहा है हमें। लेकिन ये जायज़ तनकीद इस सेंस में ज़रूर है कि जिस लेवल का मतलब हम कहें कि शऊर उस तंजीम के अंदर मौजूद रहा है तो वो शऊर उसी तरह से शायद वो ट्रांसफ़र ना हुआ इंटेलेक्चुअल लेवल के हवाले से, या जिनमें वो ट्रांसफ़र हुआ तो वो पार्टी में ही ना रहे। तो ये एक तरह से जो है वो बड़ा एक गैप है तो उस हिसाब से। और ये मुझे शिद्दत से महसूस हुआ जब मैंने इसके फॉरवर्ड के लिए मैं कोशिश कर रहा था कि जो है वो सारी चीज़ें हों कि किससे लिखवाया जाए, क्या हो। तो उसके बाद मतलब मुझे बहुत कुछ सुनने को मिला है और आज भी मिलता रहता है। तो ये कंडीशन है बेसिकली।
देखिए टाइम नहीं है, सिर्फ एक छोटा सा ये है कि देखिए सुजाग वार तहरीक जो है वो भी अवामी तहरीक की
जी जी
बिल्कुल।
ही एक
जी जी
ऑफशूट है, उन्होंने ही क्रिएट की थी।
जी जी जी
उसमें हमें बड़ी अच्छी खासी जो जब उनके लोग बड़े हो गए, सुजाग वार जो है वो जब एडल्ट हो गए तो अच्छी खासी इंटेलेक्चुअल उसमें डेप्थ नज़र आती है, बातें उनकी सुनने में मिलती हैं, डॉक्यूमेंटेशन थोड़ी बहुत है, आ, कोई अदीब बने, कोई दानिश्वर बने, शायर बने, यहाँ नहीं बन सके।
हम्म, हम्म, जी जी।
ये ये था मेरा सिर्फ उसके साथ ही गैप नज़र आ रहा है दोनों में।
इसमें ए, ए, एक एक तो जो इन्होंने कासिम ने बातें की वो उनसे मुत्तफ़िक होते हुए दो चीज़ें मैं कहना चाहूँगी। एक तो कुछ हैं ख़वातीन अभी भी जो जिनको मे भी लोग नहीं जानते हैं, जैसे शहनाज राव भी लिखती है कुछ, नज़ीर कुरैशी भी कुछ थोड़ा बहुत लिखती है, कुछ ऐसे हैं नाम, लेकिन वो ज़ाहिर है कि बहुत नहीं है।
जी। हुरुन्निसा पलीजो लिखती हैं इस तरह।
और दूसरा ये जो गैप है ना, वो सिर्फ ख़वातीन तक नहीं है, ये मर्दों तक भी है। मतलब पलीजो साहब जिस पाए का वो आलिम अदीब और नक़ाद था, पार्टी जो में जो बाकी मर्द थे वो सवाए दो तीन के, वहाँ उधर भी कमी है, वहाँ पर भी इतना इंटेलेक्चुअल मर्दों में भी नहीं पैदा हो सके। तो ये एक पूरा इसका मतलब है कि कोई गैप है जो पलीजो साहब जो करना चाहता था कि लोग पढ़ें और स्टडी सर्कल भी हुए, लेकिन जो एक पर्सनल एफर्ट होती है लोगों की, वो उसकी कमी ज़ाहिर रही और उसकी वजह से नहीं हो सकी। दूसरा जो है ना, मैं समझती हूँ कि ख़वातीन इतना क्यों नहीं बढ़ सकी, वो मेरे ख़्याल में ये ओवरऑल सोसाइटी का भी मसला है ना, क्योंकि आप देखें इस वक्त भी लिखने वाले मर्द ज़्यादा आपको ओवरऑल ज़्यादा मिलेंगे एज़ कम्पेयर टू ख़वातीन। ख़वातीन की और मैं तो ये अब इस पे काफ़ी समझती हूँ कि ख़वातीन की ये जो इतनी मल्टीटास्किंग है ना, जो घर भी संभालना है तो बाहर भी काम करना है तो ये भी करना है तो वो भी करना है, वो उसके इंटेलेक्ट को के लिए टाइम ही नहीं देता, वो कम कर सकती हैं। तो ये लागू होता है, फिर यहाँ पर भी लागू होता है, पार्टीज़ के अंदर भी लागू होता है। उस पार्टी की जो मेंबर है उसको तो पार्टी का काम भी करना है, लेकिन घर का काम भी करना है, बच्चा भी पालना है, तो जो फिर उसमें कंप्रोमाइज़ जो होता है वो उसका ये इंटेलेक्ट वाला जो काम, इंटेलेक्चुअल जो काम है ना, वो कंप्रोमाइज़ होता है, क्योंकि वो तो आसान है कंप्रोमाइज़ करना, और बच्चे को आप नहीं कंप्रोमाइज़ कर सकते, आप बाकी चीज़ों को नहीं कर सकते उसको। तो मेरा ख्याल है कि ये जो पूरी हम जो डिबेट है ना, ये जेंडर के कॉन्टेक्स्ट में, ये उसका सवाल है, ये सिर्फ और सिर्फ एक पार्टी का सवाल नहीं है। इस तरह से मैं इस तरह से देख रही हूँ उसको।
हमने भी देखा है उस पूरे सिचुएशन को, ब्लास्फेमी ना हो तो मैं सिर्फ एक लफ्ज़ ऐड कर दूँ,
हाँ।
माइक के बगैर बोले सर, माइक ना लें, माइक के
I hope नहीं होगी।
कि पार्टी जो है कुछ पर्सन सेंट्रिक जब बहुत ज़्यादा हो
बगैर।
जी जी बिल्कुल,
जाती है तो फिर this is what happens.
वो बोलते रहेंगे वरना।
हाँ ये भी सही
सॉरी, ये मेरी ब्लास्फेमी।
जी मैम।
आ, सही। लास्ट जी।
मेरा आपसे ये सवाल है कि जो सिंध सूबा है वो सबसे ज़्यादा प्रोग्रेसिव रहा है, हिंदू हिंदू कम्युनिटी भी वहाँ पर बहुत सारी है, तो क्या सिंधियानी तहरीक में हिंदू ख़वातीन शामिल थीं? नंबर वन। दूसरा मेरा ये सवाल है कि जितना ज़्यादा वहाँ पर अब मदरसे बन गए हैं दूसरे मुल्क के दूसरे सूबों की तरह, और कन्वर्जन का जो हो रहा है, फोर्स मैरिजेज़ हो रही हैं और हिंदू बच्चियों की जो शादियाँ की जा रही हैं, तो उसमें सिंधियानी तहरीक की जो ख़वातीन हैं वो इसके इसके लिए क्या मज़ाहमत कर रही हैं या नहीं कर रही हैं?
चलें जी, शुक्रिया। अब पहला जो आपका सवाल है उस हवाले से बेसिकली मतलब दो चार चीज़ें हैं। एक तो कन्वर्जन वाला जो आप सवाल कर रही हैं उस हवाले से थोड़ी अगर बात की जाए, बड़ी लेवल पे हमें मतलब प्रोटेस्ट नज़र आ रहे हैं, ठीक है, जो माजी में भी हुए हैं और वो उन उन एरियाज़ में हुए हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा कन्वर्जन का मसला है। जिस तरह घोटकी है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे हमें नज़र आता है, ठीक है, वहाँ पे काफ़ी हद तक चीज़ें हैं। इवन हैदराबाद के अंदर चीज़ें हमें नज़र आती हैं। तो सिंधियानी तहरीक का इसके हवाले से एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का स्टांस रहा है। अब उसमें ज़ाहिर बात है कि एक जिस तरह आप, आपने ये सवाल किया कि उसके अंदर हिंदू ख़वातीन वगैरह हैं या नहीं, एक तो ये लेफ़्ट की पार्टी है, इसमें कोई मज़हब की तफरीक वगैरह है नहीं, सिंधी समाज के अंदर वैसे भी नहीं है, ठीक है। हमारे यहाँ मतलब वो हिंदू मुस्लिम का इतना कोई ज़्यादा नहीं है। चले वो वक्त के साथ अभी चीज़ें तब्दील हो रही हैं, वो क्यों हो रही हैं वो वाले एक अलग डिबेट है। तो वहाँ पे ये चीज़ हमें नज़र आती है कि, कि इवन जो हम कहें कि जो लीडरशिप कैडर है उस पार्टी का, ठीक है, वो सिंधियानी तहरीक हो या अवामी तहरीक ख़ुद हो, तो उसके अंदर भी हमें नज़र आता है कि वो हिंदू भी बैठे हुए हैं, मुस्लिम बैठे हुए हैं। लेकिन ये एक सेंसिटिव इशू है और इसको चैलेंज करने के हवाले से एक बड़ी हद तक इन्होंने कोशिशें की है और इस हद तक कोशिश की है कि मसलन एक रैली थी कुछ अर्सा पहले पलियो साहब की डेथ से पहले हैदराबाद में एक बड़ी, और उसमें सिंधियानी तहरीक की जो है वो हम कहें कि हंड्रेड्स की तादाद में ख़वातीन मौजूद थी, उसमें डिफरेंट रीजन के लोग मौजूद थे। तो उधर पलियो साहब ने कहा कि मैं वो जो मुअज़्ज़िज़ हज़रात हैं जो कन्वर्जन करते हैं उनसे मुखातिब होके कि आप लोगों से ये गुजारिश है कि सबसे पहले ये थोड़ा हमें बताएं कि जो अगर फोर्स कन्वर्जन नहीं है, अपनी मर्ज़ी से कन्वर्जन है, तो हमेशा ये जो जवान लड़कियां हैं हिंदू, वही क्यों आपकी तरफ आती हैं और कन्वर्ट करवाती हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं उन जो भी बैठे हुए हैं हज़रात उनसे ये गुजारिश करता हूँ, अगर इस्लाम को बढ़ाना है तो एक काम करें, मेरे पास बहुत सारे हिंदू लड़के हैं, ठीक है, अपनी लड़कियां दें, उनको शादी करवाएं, ये सारे के सारे मुसलमान बनने के लिए तैयार हैं, ठीक है, आ जाएं। तो इस लेवल का उनका मौक़िफ़ रहा है, ठीक है, और उन्होंने बड़े लेवल पे हर जगह वो गए और उन, उन्होंने मुज़ाहरे वगैरह करना, वो इस तरह से पूरी एक जो है वो तहरीक के हवाले से इवन आज तक भी वो इस हवाले से मतलब उनका एक अपना रोल मौजूद है। तो उसमें कोई हमें ज़्यादा कोई डिफरेंस नज़र नहीं आता अगर रीजन के हवाले से।
अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम इनायत है। मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ सर कि ये संधियानी जो तहरीक है, इनका जो ऑब्जेक्टिव था, क्या उन्होंने अचीव किया है कि नहीं?
देखिए, इनका ऑब्जेक्ट वही था जो लेफ़्ट की तंजीमों का है, वो आज तक कम्युनिज्म सोशलिज्म आया नहीं है। <laughs> लेकिन आ,
वो भी चला गया।
उसमें देखें, अगर उनका आप मैनिफेस्टो पढ़ें सिंधियानी तहरीक का, हालांकि मैनिफेस्टो बहुत बाद में लिखा गया है, ये 1982 में तंजीम बनी है, मैनिफेस्टो 1996 में लिखा गया है, लेकिन उस मैनिफेस्टो के अंदर जो एक आपका अल्टीमेट गोल होता है वो तो वही है सोशलिज्म और कम्युनिज्म का, जो अभी तक हुआ नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ वुमन एमेंसिपेशन की बात भी आती है, ठीक है, कि भाई उनको आप Education के जो हैं राइट्स हैं वो उनको दें, ठीक है, और ये सोशल इविल्स वगैरह ये ख़त्म करें, वो करें, वो करें, इसके लिए हम काम करेंगे, ये होगा। तो उसमें कामयाबी इस हद तक हुई है कि एटलीस्ट वो सारा सिनारियो जो माजी में था वो नहीं है, ठीक है। जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि जो जो लोग पार्टी में शामिल हुए तो उनके पूरे पूरे ख़ानदान पार्टी में आए और उन्होंने इतना असर छोड़ा कि वो जो पूरे एरियाज़ थे वहाँ पे ये जो तकसीम थी औरत और मर्द के बीच में, इसमें कमी आई, अगर ख़त्म नहीं हुई तो एटलीस्ट कमी आई। तो वो काफ़ी हद तक हम कह सकते हैं कि वो कामयाबी जो जो उनके जो ऑब्जेक्टिव्स थे उसमें कामयाबी आई है। लेकिन वो अल्टीमेट गोल है, ज़ाहिर बात है, उसमें तो अभी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करनी है और सारे स्ट्रगल कर रहे हैं और जब तक वो हो, लेकिन एटलीस्ट वुमन के पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए कि उनके साथ जो मसाइल थे वो कम भी हुए हैं काफ़ी हद तक, और बड़ी तादाद में जो औरतें हैं वो आगे आई हैं, ठीक है, और वो आज बोल रही हैं, बात कर रही हैं, लिख रही हैं, पढ़ रही हैं, ठीक है, इस तरह की चीज़ें हमें नज़र आती हैं जो कि पहले हमें इससे पहले नज़र नहीं आती।
एक मेरे ख़्याल में जो बहुत अहम कंट्रीब्यूशन है और वो हर तंजीम का होता है और सिंधियानी तहरीक का ख़ास तौर पर मैं समझती हूँ, वो जो हम कहते हैं ना रोल मॉडलिंग, कि आप क्या सोसाइटी में पेश कर रहे हैं। तो सिंधियानी तहरीक ने जो पेश किया कि जी गरीब और अनपढ़ ख़वातीन जो हैं वो लीडरशिप कर सकती हैं, वो जो है जदोजहद में मर्दों के साथ इकट्ठे जो हैं वो रोडों पर पब्लिक लाइफ में आ सकती हैं, सिर्फ प्राइवेट लाइफ में नहीं, पब्लिक लाइफ में जो है वो आ सकती हैं। ये इनका बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है ना मेरे ख्याल में कि रहा है। और सियासत में हिस्सा ले ले सकती हैं, क्योंकि देखें ये समाजी काम करना ये बहुत अहम है, ये इससे कोई इनकार नहीं है, लेकिन सियासी जदोजहद में हिस्सा लेना ये ये और भी मुश्किल काम है, क्योंकि आपको पता है कि ये मुश्किल काम है और आप उसमें पढ़ रहे हैं। तो ये मेरे ख्याल में जो है एक बड़ा कंट्रीब्यूशन किसी भी मूवमेंट का, किसी भी तंजीम का होता है जो सिंधियानी तहरीक ने सिंध के अंदर ये कायम किया। और हमें उसके बाद बहुत सारी, मतलब वो सिंधियानी तहरीक का हिस्सा हैं या नहीं है वो अलग बात है, लेकिन हमें बहुत सारी ख़वातीन जो हैं वो हमें नज़र आती हैं मुख्तलिफ़ पार्टियों के अंदर, मुख्तलिफ़ जगहों पर, पब्लिक लाइफ में। सिंध का एक जो पूरा कल्चर है उसमें मेरा ख़्याल है कि सिंधियानी तहरीक ने उस तब्दीली में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है वो दिया है, विच कांट बी इग्नोर्ड, और उसको हम बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। आप उसकी जो हम इस वक्त बात कर रहे हैं कि कितनी इफ़ेक्टिव है, नहीं इफ़ेक्टिव है, वो अलग बातें हैं, लेकिन उसका जो असर है वो कल भी था, अभी भी है। और मेरे ख़्याल में कि अभी भी आप सोशल मीडिया पे जितने लोग हैं, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली सिंधी ज़ाहिर है कुछ लोग नहीं पढ़ते, कुछ समझ नहीं सकते हैं, और ज़ाहिर है फिर फ्रेंड्स भी वही बनते हैं। तो आप आप देखेंगे इस वक्त बड़ी एक इवन ये जो फ्लड का वक्त है इसमें बहुत सारी लड़कियां एक्टिव हैं, बहुत काम कर रही हैं और बोल रही हैं, मतलब सिर्फ ये नहीं कि रिलीफ का काम कर रही हैं, इश्यूज़ को उठा रही हैं। तो ये बहुत ही एक जो है खुश आइंद बात है।
इसमें एक छो, छोटी सी मैं एडिशन करना चाहता हूँ, छोटी सी।
जी
अब जिस तरह मैंने नाम लिया वुमेन डेमोक्रेटिक फ्रंट का, अब आजकल एक बड़ी मशहूर तंजीम है, तो उनकी सेंट्रल है अपनी जनरल सेक्रेटरी कॉमरेड आलिया, उनसे मैंने इंटरव्यू किया और उस किताब के अंदर वो मेंशनड है। तो उन्होंने कहा कि जब हम सिंध में काम करते हैं औरतों के हकूक़ के हवाले से, तो जहाँ जहाँ पे जाते हैं और औरतों की बराबरी और इस तरह की बात करना स्टार्ट करते हैं, तो वहाँ वो औरतें कहती हैं कि अच्छा आप सिंधियानी तहरीक से हैं, ठीक है, मतलब सिंधियानी तहरीक ने पहले इतना काम कर चुकी है वो कि अब हम जहाँ भी जाते हैं हमें कोई मुश्किल न, मतलब नज़र नहीं आती उस हवाले से कि जहाँ जहाँ जाओ ऑलरेडी वो मैसेज हमारा पहुँच चुका है और ये सिंधियानी तहरीक ने किया है जो बड़े अरसे से मुसलसल। तो ये मेरे ख्याल से एक, एक कामयाबी के एलिमेंट है कि एटलीस्ट आपने इस हद तक औरतों को अपने हकूक़ के लिए आपने जो है वो आपने आवाज़ उठाने के लिए आपने इनकरेज किया है।
आ, जी हाँ
मैम, हमारे ऑनलाइन व्यूवर्स ने कुछ कमेंट्स और सवाल किए हैं, मैं सिर्फ सवाल आपके आगे रख देता हूँ क्योंकि टाइम की किल्लत है।
जी।
पहला सवाल इंजीनियर मोहम्मद रज़ाक साहब का है, वो एक इशू जो अभी डिस्कस हो उसी के हवाले से सवाल पूछ रहे हैं। Most of the people in Pakistan see feminist movements from the perspective of separating vulgarity and foreign agenda, what is your take on it?
I think you
ये मुख्तसरन आप
ये हो गया है इसका तो
मेरे ख्याल में जवाब हो
अगर दोबारा दें,
हो गया।
चुका है इसका।
शायद इन्होंने लेट ज्वाइन किया तो इन्होंने ये सवाल रख दिया था, ठीक है। एक और क्वेश्चन है मुनव्वर अली महर, पीएचडी स्कॉलर, इन्होंने अपने आप को कहा है और वो लिखते हैं कि how do you how do we relate today's feminism to the contemporary era of Anthropocene?
मेरे ख्याल में ये जिन्होंने ऑनलाइन देर से ज्वाइन किया है, अब उस पर हम दोबारा पूरे बहस में नहीं पढ़ना चाहते। कासिम साहब की तरफ वो आप रेफ़र कर दीजिएगा तो उस पर कमेंट्स आएंगे, आप लिख दीजिएगा जो ऑनलाइन है उस पर।
चल नहीं, वो दोबारा भी सुनेंगे तो वो भी है, क्योंकि वो बात हो चुकी है तो क्योंकि रिकॉर्डिंग तो मौजूद होगी इसकी।
हाँ, दोबारा भी सुनेंगे, उनको ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वो पूरा पूरा प्रोग्राम जो है वो सुने। Thank you so
La, last last question
last में चलो
last है
है कि
जी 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 चलो ये पूछें
अभी किसका है? जी,
आपने वैसे ट्रिब्यूट तो पेश किया है तमाम सिंधाई जितनी भी वुमेंस थी जिन्होंने काम किया है, तो मैं चाहता हूँ कि आज हमारी जितनी बहस हुई है इसमें हमने वुमेंस का जिक्र बहुत कम किया है, तो मैं कहता हूँ कि चंद एक के आप नाम बताएं ताकि हम भी ट्रिब्यूट पेश कर सकें उनको, हम भी जान सकें उनके बारे में। तो चंद एक के प्लीज़ नाम बता दें ख़वातीन लीडर्स, ख़ास
ख़वातीन जो सिंधियानी तहरीक में,
संध्यानी तहरीक।
तौर एटीज़ की और नाइन्टीज़ की।
हाँ गुड, हाँ ज़बरदस्त जी। <laughs> नहीं, ट्रिब्यूट वाली दूसरी है।
हाँ नहीं नहीं, आप भी हमारे लिए हैं मैडम, रोल मॉडल है। उसमें देखें बहुत ज़्यादा ख़वातीन अब जिस तरह ज़ाहिदा शेख का मैंने नाम लिया, वो हैं, हुरुन्निसा पलीजो हैं, ठीक है। तो उसके अंदर डिफरेंट और जो है वो ख़वातीन हमें नज़र, अख्तर बलोच हैं, ठीक है, वो हमें नज़र आती हैं। जी जी ज़रीना बलोच एक बड़ी मशहूर सिंगर रही हैं सिंध की, लोक सिंगर, तो उनकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है इसी के अंदर, ठीक है, वो हैं। तो साहिबज़ादी डायरी, मुमताज़ निज़ामानी, और मुमताज़ निज़ामानी तो वो है जो मतलब वो बिल्कुल हम कहें कि दबंग भी और लोअर क्लास से आने वाली, फिर वो सदारत के अहदे पे पहुंची, ठीक है।
मुमताज़ मुमताज़ निज़ामानी साहबज़ादी डायरी, हाँ। दबंग। <laughs>
और उन्होंने ये जो मैंने शेख अयाज़ की बात की थी थोड़ी देर पहले शुरू में कि बेसिकली वो परेशान हो गए कि ये कौन है क्या है, तो वही थी मुमताज़ निज़ामानी, जब वो तकरीर कर रही थी तो वो शेख अयाज़ सुन के परेशान हो गए कि ये कहते हैं अनपढ़ है और किस तरह है ना, इस लेवल की ज़बरदस्त किस्म की तकरीर है। तो मतलब अनगिनत नाम है। और मेरी ये ख्वाहिश है, एक दो बार पहले भी मैंने डिफरेंट प्रोग्राम से बात की है, मैं चाहता हूँ कि मैं या कोई भी रिसर्चर प्रोफाइल्स लिखें उन ख़वातीन का, सिंधियानी तहरीक की ख़वातीन जिन्होंने एक ज़बरदस्त किस्म का उनका रोल रहा है, उनकी प्रोफाइल्स हमारे सामने आनी चाहिए, ठीक है, कि मतलब उनको एक ट्रिब्यूट के तौर पर, यहाँ तो हमने नाम तो चंद जो है वो दे दिए हैं, लेकिन अगर आप उनसे मिलें वो आपको वो वो किस्से बताएंगी, ठीक है, कि आप हैरान हो जाएंगे कि वो घर वाले, मतलब एक फॉर्मर प्रेसिडेंट है सिंधियानी तहरीक, उनका इंटरव्यू शामिल है इस किताब के अंदर, उन्होंने मुझे ख़ुद बताया कि वो किस तरह मरते मरते बची हैं, उनके अपने अंकल थे वो उनको गोली मार रहे थे कि तुम जो है जलसे में क्यों गई थी, तो उनकी माँ थी, उन्होंने कमरे में बंद कर दिया, ठीक है, ताला लगा के वो सारा कुछ। तो आप जब उनको सुनते हैं आप हैरान हो जाते हैं, कईयों के रिश्ते टूट गए, ठीक है, कि मंगनी है वो मंगेतर कह रहा है कि आप जो है सियासत ना करें, टूट गई, और उन्होंने परवाह नहीं की, हम जो है उसी में सियासत में हैं तो हम चलती रहेंगी, ठीक है, कोई इशू नहीं है। तो उनकी प्रोफाइल्स वगैरह आनी चाहिए और ये बहुत ज़्यादा हैं, और ये आपने अच्छा किया कि मतलब ये उनको ट्रिब्यूट पेश करने के हवाले से ये बात की, तो thank you.
Thank you so much Qasim and thank you so much Black Hole के उन्होंने अपॉर्चुनिटी दी, क्योंकि वरना इस्लामाबाद में आप अंग्रेज़ी और उर्दू किताबों के बारे में तो सुनते रहते हैं, लेकिन सिंधी या बाकी जो दीगर ज़ुबानें हैं वो साल में एक दफ़ा मादरी लैंग्वेज में मौका मिलता है। लेकिन मेरे ख़्याल में ये एक अच्छा प्लेटफार्म है जहाँ पर ये शुरू हुआ है कि बाकी ज़ुबानों में भी हो। सो बहुत शुक्रिया जी, बहुत आने वालों का भी बहुत शुक्रिया।
Thank you.
<laughs>